Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter Laws of Motion और हम लोग आज इस Crash Course में Laws of Motion के सेकंड पार्ट पर जो कि हमारा फ्रिक्शन है इसको हम लोग यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग हेडिंग डाल लेते हैं फ्रिक्शन, ठीक है, F R I C T I O N, friction मतलब घर्षण, फ्रिक्शन मतलब घर्षण। अब फ्रिक्शन क्या है? तो friction is a type of force. कौन से टाइप का फोर्स है बेटा? तो फोर्सेस को रिकॉल करो, लास्ट लेक्चर में क्या बोला था, फ्रिक्शन कौन से फोर्स की कैटेगरी में आता है? तो फ्रिक्शन आता है कॉन्टैक्ट फोर्स की कैटेगरी में। कौन सी? कॉन्टैक्ट फोर्स की कैटेगरी में आता है, संपर्क बल है। इसका मतलब क्या है? यदि कांटेक्ट नहीं हो रहा है, यदि कांटेक्ट नहीं हो रहा है तो मतलब फ्रिक्शन पिक्चर में नहीं आएगा। फिर से, यदि संपर्क नहीं हो रहा है या दो बॉडीज के बीच में कांटेक्ट नहीं है तो इसका मतलब उस जगह पर फ्रिक्शन का एग्जिस्टेंस भी नहीं है। क्या यह बात आसान है? बिल्कुल। अब एक सबसे पहले हम लोग मिसकॉन्सेप्शन और उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन पहले हम बात करें तो फ्रिक्शन के दो व्यू हैं, एक तो है ओल्ड व्यू और एक है आपका मॉडर्न व्यू। एक है ओल्ड व्यू और एक है आपका मॉडर्न व्यू। ओल्ड व्यू क्या कहता है? ओल्ड व्यू कहता है कि ये जो फ्रिक्शन का फोर्स आ रहा है वो आता है because of irregularities, irregularities, irregularities between the surfaces in contact, between the surfaces in contact, surfaces in contact. और जो मॉडर्न व्यू है वो ये कहता है because of strong molecular force of attraction, strong molecular force of attraction, strong molecular force of attraction. तो अकॉर्डिंग टू ओल्ड व्यू और मॉडर्न व्यू में डिफरेंस क्या है ये समझ में आ रहा है। तो पुराना जो व्यू है वो ये कहता है कि, रुकेगा क्या पेन? हाँ, जैसे ये दो सरफेसेस हैं तो ये, ये कितना भी यदि आप दो सरफेसेस को स्मूथ बना लो तो वो जो सरफेसेस हैं उनमें हमेशा कुछ ना कुछ क्या रहेंगी, आ, स्मूथनेस नहीं रहेगी, थोड़ी सी सरफेसेस हमेशा क्या रहेंगी, रफ रहेंगी। और इसके कारण क्या होता है कि जैसे एक सरफेस है कुछ ऐसी और दूसरी सरफेस जो है वो कुछ इसके अंदर में ऐसे फिट हो जाती है, तो जब हम लोग देखते हैं तो ये दोनों आपस में यहां पर क्या हो जाते हैं, अटक जाते हैं, और अटक जाते हैं तो इसके कारण यहां पर फ्रिक्शन आता है। तो ये व्यू है ओल्ड व्यू, मतलब आप किसी भी सरफेस को कितना भी स्मूथ बनाओगे तो ये ऐसी बनेगी। लेकिन मॉडर्न व्यू क्या कहता है कि भाई आपके जो सरफेसेस हैं तो यहां पर यदि दो सरफेसेस कांटेक्ट में है तो यहां पर क्या होता है कि इस सरफेस के और इस सरफेस के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में क्या होता है, strong molecular force of attraction. और आपको पता होना चाहिए मॉलिक्यूल्स के बीच में सिर्फ और सिर्फ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है इस रेंज पर, ठीक है। तो यहां पर ये strong molecular force of attraction के कारण एक दूसरे से रुके हुए हैं। अब यहां पर एक पॉइंट और आता है कि यदि ओल्ड व्यू के हिसाब से देखें तो ओल्ड व्यू के हिसाब से आपका जो है, अब चूंकि ये ओल्ड व्यू बहुत रुझान में था पहले, तो यहां पर आपको एक एरिया वाली एक टर्मिनोलॉजी आती है। तो कई लोगों को लगता है कि जितना ज्यादा एरिया होगा उतना ज्यादा फ्रिक्शन होगा, लेकिन वास्तविकता ऐसी नहीं है, वास्तविकता ऐसी नहीं है। हाँ, ओल्ड व्यूज के कारण कई बार ऐसा लग सकता है, लेकिन रियलिटी ये है कि भैया एरिया कम या ज्यादा होने से कोई फर्क यहां पर नहीं पड़ता है। ये बस आपको यहां पर ध्यान रखना होगा। मेन बात पे आगे बढ़ते हैं तो यहां पर फ्रिक्शन के बारे में जो कॉन्सेप्ट और मिसकॉन्सेप्ट है वो क्या है कि always remember that friction opposes relative motion. Friction opposes relative motion of bodies in contact, of bodies in contact. Friction क्या करता है, वो जो दो बॉडीज जो आपस में संपर्क में हैं उनकी रिलेटिव मोशन का अपोज करता है। यदि आपको सवाल आता है कि फ्रिक्शन अपोजेज द मोशन, ये स्टेटमेंट सही है या गलत है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। फ्रिक्शन अपोजेज मोशन नहीं, फ्रिक्शन गति का विरोध नहीं करता है, बल्कि फ्रिक्शन जो है, जो घर्षण जो है, वो सापेक्षिक गति का विरोध करता है। मतलब कैसे, इसको यदि मैं समझाना चाहूं तो जैसे मान के चलो ये ग्राउंड है, ठीक है, ये ग्राउंड है और इसके ऊपर मैं यहां पर एक बड़ा सा ब्लॉक रखा है, एक जो भी कुछ भी मास होगा, और यहां पर मैं मान लेता हूं कि यहां पर एक और ब्लॉक मैंने रख दिया है, ठीक है। तो ये दो, अब देखो ये नीचे मैं कुछ नहीं कंसीडर कर रहा हूं, मैं सिर्फ ऊपर ही ऊपर कंसीडर कर रहा हूं। तो यहां पर देखो हो क्या रहा है कि ये जो दोनों ब्लॉक्स हैं, यहां पर इतना पोर्शन वो है जो दोनों का कॉमन है, कांटेक्ट में आ रहे हैं। अब मान के चलो आप यहां पर एक काम करो, क्या काम करते हैं, लेट्स से कि भाई मैं यहां पर एक फोर्स लगाता हूं, इसमें मैं क्या करता हूं, इसमें ऊपर वाले ब्लॉक पे एक फोर्स लगाने की कोशिश करता हूं और इसको सरकाने की कोशिश करता हूं। तो ये फोर्स क्या करेगा, ये फोर्स चाहेगा कि इस ब्लॉक को सरका दिया जाए, लेकिन यहां पर तुरंत जैसे ही बॉडी संपर्क में है, तो बॉडी संपर्क में होने पर एक नॉर्मल रिएक्शन फोर्स भी आता है, ये भी आपको पता है, तो यस और नो, तो वो तो आएगा, ठीक है। लेकिन यहां पर तुरंत ही कौन पिक्चर में आ जाएगा, फ्रिक्शन पिक्चर में आ जाएगा। जब तक ये फोर्स नहीं लग रहा था तब तक ये शांत बैठा था, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जैसे ही आपने एक एक्सटर्नल फोर्स लगाया इस बॉडी में मोशन कराने के लिए, तो यहां पर फ्रिक्शन आ जाएगा और फ्रिक्शन बोलेगा, क्या बोलेगा, नहीं, रुक जाओ, मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगा। मतलब जो दो बॉडीज अभी संपर्क में हैं, फ्रिक्शन चाहेगा कि वो दोनों हमेशा संपर्क में बने रहें। यस, वो उन दोनों को डिस्टर्ब नहीं करना चाहता और वो उसके लिए अपनी पूरी ताकत लगा देता है। यस, गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? हाँ, मैं जानता हूं कुछ लोग कहीं दूसरे एंगल पे सोच रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं। Friction opposes the relative motion of the bodies in contact. Friction does not oppose the motion, even though friction may help in motion also. Friction कभी-कभी मोशन में भी हेल्प करता है। जैसे हम इस ब्लॉक को चलाएं तो कई बार ऐसा होगा, सवाल आएंगे आगे आपको, तो इस ब्लॉक पे हम फोर्स लगाएं तो ये वाला ब्लॉक भी आपका यहां पर चल सकता है, नीचे वाला ब्लॉक भी यहां पर चल सकता है, सिर्फ ऊपर वाले पर फोर्स लगाने पर। मैंने तो नीचे वाले पे फोर्स नहीं लगाया, लेकिन नीचे वाला फिर भी चल गया। यस, इट मे हैपन और it will happen in our numericals also when we will be discussing the numerical. तो हमेशा क्या याद रखना है, friction may start motion. Yes or no? Friction does not oppose motion. Friction does not oppose motion, rather than, rather than, rather than it opposes, it opposes कौन सी वाली भैया? तो ये अपोज करता है रिलेटिव मोशन का। ये किसका अपोज करता है? रिलेटिव मोशन का अपोज करता है। फ्रिक्शन के बारे में इतनी बेसिक बेसिक बातें आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ जाता हूं मैं, टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन। फ्रिक्शन को जो है वो मेनली दो पार्ट्स में क्लासिफाई किया गया है। एक है आपका स्टैटिक फ्रिक्शन और एक है आपका डायनेमिक फ्रिक्शन। एक है आपका स्टैटिक फ्रिक्शन, एक है आपका डायनेमिक फ्रिक्शन। लेकिन इसी को आगे चल के फिर से दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक है काइनेटिक फ्रिक्शन और एक है आपका रोलिंग फ्रिक्शन। ठीक है, अब समझते हैं एक एक करके एक एक को। अब देखो कई बार ऐसा भी होता है, कई जगह आपको बुक्स में ऐसा भी लिखा हुआ मिलेगा कि friction is of three type, static, kinetic and rolling. तो वास्तविकता वही है, स्टैटिक, डायनेमिक, डायनेमिक के आगे फिर से वो दो पार्ट्स हैं। तो पढ़ते समय हम अलग से डायनेमिक नहीं पढ़ते हैं, सीधा स्टैटिक, काइनेटिक और रोलिंग के बारे में बात करते हैं। और रोलिंग तो पढ़ना भी नहीं है हम लोगों को, ठीक है। अब स्टैटिक कहां पर आता है, तो देखो स्टैटिक का मतलब, स्टैटिक इस वर्ड का मतलब क्या होता है, एट रेस्ट। एट रेस्ट मतलब सिंपल सी बात यह है कि जो स्टैटिक फ्रिक्शन जो लगता है वो कब लगता है, जब बॉडी कहां पर है, बॉडी इज एट रेस्ट।
और अबाउट टू मूव, या तो बॉडी पूरी तरह से रेस्ट पर है या बॉडी बस चलने ही वाली है, उस समय जो आपका फ्रिक्शन लगता है उसे हम लोग कहते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन। उसे हम लोग क्या कहते हैं? Static friction. और जब बॉडी चल रही होती है, बॉडी कहां पर है? बॉडी इज इन मोशन, तो हम लोग डायनेमिक फ्रिक्शन की बात करते हैं और उसमें भी kinetic. Body is in motion मतलब बॉडी क्या कर रही है? स्लाइडिंग मोशन में है। कौन सा मोशन है? स्लाइडिंग मोशन में काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा और रोलिंग फ्रिक्शन कौन से में लगेगा? रोलिंग मोशन जब हो रहा होगा तो आपका रोलिंग फ्रिक्शन लगेगा, लेकिन इसके बारे में बहुत चर्चा नहीं करनी है। तो स्टैटिक फ्रिक्शन, काइनेटिक फ्रिक्शन और रोलिंग फ्रिक्शन। स्टैटिक फ्रिक्शन कौन सा? जब आपकी बॉडी कोई रेस्ट पर है या अबाउट टू मूव या जस्ट चलने ही वाली है। जैसे मैं अभी एग्जांपल देता हूं, मान के चलो हमारे पास में, मान के चलो हमारे पास में यहां पर एक बॉडी है एम मास की और यहां पर आप एक फोर्स लगा रहे हो। अब ये फोर्स क्या है कि, अ, कंटिन्यूअसली इंक्रीज होते जा रहा है। कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है? धीरे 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 इसको बढ़ा रहे हैं। अब एक स्टेज देखो, स्टार्टिंग में बॉडी कहां पर है? स्टार्टिंग में बॉडी एट रेस्ट है। बॉडी क्या है? रेस्ट पर है, विराम अवस्था में है। अब आप इस फोर्स को बढ़ाए जा रहे हो। अब बढ़ाते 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 एक स्टेज ऐसी आएगी जहां पर यह बॉडी बस चलने ही वाली होगी, चली नहीं है, बस चलने ही वाली होगी, चली नहीं है, body has not moved yet but it is about to move, बस चलने ही वाली है, मतलब थोड़ा सा इतू सा थोड़ा सा फोर्स और लग जाए तो बॉडी मोशन में आ जाएगी। तो इस समय यहां पर जो लग रहा होगा, इस समय यहां पर जो फ्रिक्शन लग रहा होगा वो कौन सा होगा बेटा? ये होगा आपका स्टैटिक फ्रिक्शन। और जब बॉडी चल जाएगी, मतलब इस फोर्स के कारण जब बॉडी चल जाएगी, स्लाइड करने लगेगी इस ग्राउंड पर, तो उस समय जो फ्रिक्शन अब लग रहा होगा वो आपका होगा काइनेटिक फ्रिक्शन। अब चूंकि बॉडी चल चुकी है तो अब जो फ्रिक्शन लग रहा है वो है आपका काइनेटिक फ्रिक्शन। अब जो फ्रिक्शन यहां पर लग चुका है वो कौन सा है? काइनेटिक फ्रिक्शन। यस और नो? चलो, सो अब हम लोग एक एक करते हुए फिर से थोड़ा सा अब इनको थोड़ा सा डिटेलिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले मुझे बात करनी है स्टैटिक फ्रिक्शन के बारे में। स्टैटिक फ्रिक्शन क्या होता है? तो स्टैटिक फ्रिक्शन तब लगता है जब आपकी कोई बॉडी या तो रेस्ट में है या फिर it is about to move, या तो वो रेस्ट में है या फिर वो चलने ही वाली है। स्टैटिक फ्रिक्शन कब लग रहा है? या तो बॉडी रेस्ट पर है, या तो बॉडी रेस्ट पर है या फिर चलने ही वाली है। देखो सवालों से और ज्यादा अच्छे से आइडिया क्लियर होगा, लेकिन कुछ कुछ थियोरेटिकल चीजें मैं यहां पर बता दूं। सबसे पहला पॉइंट मैं यहां पर यदि लिखता हूं तो वो कौन सा आएगा? It is effective, it is effective only when.
Two bodies in contact, two bodies in contact are either at rest, either at rest और अबाउट टू मूव, और अबाउट टू मूव, या तो रेस्ट पर है या फिर क्या हो रहा है, चलने ही वाली है। दूसरा एक और पॉइंट होता है, वो होता है it is self adjusting in nature, it is self adjusting in nature, it is self adjusting in nature. मतलब ये क्या होता है, अपने आप को एडजस्ट करते हुए चलता है। मतलब क्या है, जितने की आवश्यकता है उतना ही लगता है, जितने की आवश्यकता है उतना ही लगता है, उससे ज्यादा ये बिल्कुल भी नहीं लगता है। अननेसेसरी अपने आप को वेस्ट नहीं करता है। जैसे तुम एक बार मोबाइल लेके बैठ जाते हो, कुछ तो भी, अ, प्यारा सा कोई कार्टून वार्टून लगा लेते हो, गाने सुनने लग जाते हो, तुम्हें पता ही नहीं चलता है समय कब चला गया, है ना। लेकिन ऐसा इसके साथ नहीं है, इसको मालूम है भाई इतना ही डोज देना है तो इतना ही डोज देगा, उससे ज्यादा ये डोज नहीं देगा। यस और नो। अब यहां पर अब इसकी जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, इसकी जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, its numerical value, its numerical value is equal to the force, equal to the external force, equal to the external force which have tendency to move it, to move it, move the body, sorry it नहीं, move the body. इसकी जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है स्टैटिक फ्रिक्शन की वो कितनी होती है, ये उस एक्सटर्नल फोर्स के बराबर होती है जो बॉडी में मोशन की टेंडेंसी क्रिएट करने की कोशिश कर रही है। उसने इसको चलाया नहीं है, उसने इसको चलाया नहीं है। यस, अब ये जो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है इसकी जो वैल्यू होती है वो जीरो से बड़ी या इक्वल टू और एफ एल। अब ये यहां पे एफ एल क्या आ रहा है भाई, तो ये एफ एल जो है एक्चुअली इसे कहा जाता है लिमिटिंग फ्रिक्शन। तो स्टैटिक फ्रिक्शन की जो वैल्यू होती है वो जीरो से बड़ी और लिमिटिंग फ्रिक्शन के इक्विवेलेंट तक हो सकती है। अब ये जो है यहां पर हमारे पास में जो हमने एक टर्मिनोलॉजी लिखी है लिमिटिंग फ्रिक्शन, लिमिटिंग फ्रिक्शन या सीमांत घर्षण एफ एल, इसे हम लोग कहते हैं maximum possible value of static friction, maximum possible value of static friction, maximum possible value of static friction, maximum possible value of static friction को कहा जाता है क्या, लिमिटिंग फ्रिक्शन। क्या कहा जाता है? लिमिटिंग फ्रिक्शन। और ये कहां से मिलता है? ये हमें प्राप्त होता है लॉज ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन से। कहां से मिलता है? लॉज ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन से। और स्टैटिक फ्रिक्शन का जो लॉ है, जो लॉ है स्टैटिक फ्रिक्शन का, वो ये कहता है कि फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो आपकी एक, अ, प्रपोर्शनल होती है नॉर्मल रिएक्शन के। प्रपोर्शनल होती है किसके? नॉर्मल रिएक्शन के। तो जितना नॉर्मल रिएक्शन ज्यादा होगा उतना ही फ्रिक्शन की वैल्यू भी ज्यादा होगी। और जब हम इसे सॉल्व करते हैं तो फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू आती है वो आती है mu S times N, where mu S is the coefficient of static friction. तो ये आपकी फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू हो गई, और फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वही आपकी फ्रिक्शन की लिमिटिंग वैल्यू भी कहला रही है। वही आपकी फ्रिक्शन की क्या कहला रही है? लिमिटिंग वैल्यू भी यहां पर कहला रही है। यस और नो? तो ये यहां पर बात निकल के आ रही है। हम्म, कोई परेशानी? देखो, यदि आप Crash Course के लेक्चर में हो इस समय तो इसका मतलब आपको बहुत कुछ आता है, ऐसा मैं प्री अज्यूम कर रहा हूं, लेकिन फिर भी मैं मेरी साइड से पूरी कोशिश करूंगा कि आपको चीजें अच्छे से समझ में आए। ठीक है, तो ये फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू तक हम पहुंच गए। अब इस पे मैं एक आधा सवाल कराता हूं बेसिक सा, ताकि आपको आइडिया लगता रहे। हम्म, लेकिन सवाल कराने से पहले एक चीज और करा देता हूं। जैसे मैंने स्टैटिक फ्रिक्शन करा दिया है, वैसे ही मैं काइनेटिक फ्रिक्शन को भी कंप्लीट करा देता हूं। दूसरा जो पॉइंट है वो है आपका काइनेटिक फ्रिक्शन। अब काइनेटिक फ्रिक्शन क्या है? तो भैया काइनेटिक फ्रिक्शन तब लगेगा जब कब आपकी बॉडी कहां पर होगी, when body, it is the frictional force, it is the frictional force acting, frictional force acting on body in direction opposite to the, opposite to the motion of body, motion of body. Yes, ये फ्रिक्शन की वो वैल्यू है, ये फ्रिक्शनल फोर्स की वो वैल्यू है जो बॉडी की मोशन की अपोजिट डायरेक्शन में लगती है, और इसको, इसकी वैल्यू दी जाती है एफ के बराबर mu K times N, where mu K is the coefficient of kinetic friction. Mu K is the coefficient of kinetic friction. अब मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बता दूं, म्यू एस हमेशा बड़ा होगा म्यू के से और सबसे छोटा होगा रोलिंग फ्रिक्शन का कोफिशिएंट। एक आध बहुत पहले इस पे सवाल पूछा जा चुका है, लेकिन अब तो बच्चों बच्चों को ये चीज मालूम होती है, तो अब एग्जामिनर इस पे सवाल पूछना बंद कर चुके हैं, ठीक है। ये पैटर्न होता है, हर बार एग्जामिनर कुछ अलग तरह के सवालों को लेके आते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दुनिया ऐसी ही होती है, यहां पर धीरे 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 सवाल, पुराने सवालों को रिप्लेस किया जाता है नए सवालों के साथ में, ठीक है। चलो, तो अब मेरे आपको ये वाली बात तो समझ में आ गई। अब नॉर्मल रिएक्शन यदि निकालना आपको आता है तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं है। एक एग्जाम्पल मैं यहां पर बताना चाहूंगा ताकि आपका कॉन्सेप्ट यहां पर क्लियर हो जाए, ठीक है। ये है आपके पास में एक बॉडी, मैं मान लेता हूं कि ये जो बॉडी है वो है आपके पास में 10 केजी की बॉडी है, ठीक है, 10 केजी की बॉडी है। इस पर आपने एक फोर्स लगाया है एक्सटर्नल, और ये फोर्स लगाया है 100 न्यूटन का। कितने का? 100 न्यूटन का फोर्स लगाया है। म्यू एस बराबर है 0.6, म्यू के बराबर है 0.4, ठीक है। सवाल में आपको बताना क्या है, find frictional force acting, friction force. अब देखो यहां पे वो दो चीजें बता दो, मैं लिख नहीं रहा हूं बार बार, ये अब आपको समझना है, ठीक है। पेन कॉपी लेके बैठे, लेकिन सुन कान यहां पर रखें, कोई जरूरत नहीं है कि आप बार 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 इनको नोट डाउन करो, ठीक है। आप नोट्स को प्रिंट आउट कर लीजिए, उसमें ये चीजें नहीं है मैं जानता हूं, लेकिन आप जब नोट्स को प्रिंट आउट करें तो एक साइड खाली रखें, उस एक साइड में इन चीजों को भरते हुए चलें ताकि आपको अच्छे से चीजें क्लियर हो जाएं, ठीक है। So find a friction force and देखो यहां पे लिमिटिंग फ्रिक्शन बताना है और फ्रिक्शन फोर्स बताना है, दो चीजें बतानी है। तो भैया सबसे पहले तो एक बात देखो, सबसे पहले तो एक बात देखो, यहां पर आपका एक फोर्स लग रहा होगा W बराबर mg बराबर 10 इंटू दस मान लो, तो ये आ जाएगा 100 न्यूटन। आपका ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लग रहा होगा N बराबर आएगा कितना, 100 न्यूटन। ये नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू हो गई। अब फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है, फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो कितनी आएगी, म्यू एस टाइम्स एन। तो म्यू एस कितना है, 0.6 इंटू हंड्रेड। सो आपके पास में आंसर आएगा कितना, एक्चुअली एक काम करो, रुको, सॉरी, इसको है ना आपको 50 न्यूटन देना है, ठीक है। तो फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी वो आएगी कितनी, 60 न्यूटन, ठीक है। ये आ गई फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू। अब आप देख सकते हैं कि जो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है वो कितनी आ रही है, 60 न्यूटन। आपने जो एक्सटर्नल फोर्स लगाया है वो लगाया है 50 न्यूटन। तो जब कभी भी फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू एक्सटर्नल फोर्स से बड़ी होती है तो बॉडी जो है वो आपकी रेस्ट पर होती है, बॉडी एट रेस्ट। ये आपकी फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू, लिमिटिंग फ्रिक्शन वाली वैल्यू यहां पर निकाली है, तो बॉडी कहां पर है, रेस्ट पर रहेगी। अब इसमें सवाल पूछा जाता है what is the value of friction which is acting on the body. तो भैया यहां पर जो आपका फ्रिक्शन लग रहा है वो कितना लग रहा होगा, एक्सटर्नल फोर्स के बराबर, मतलब 50 न्यूटन। यहां पर दो चीजें आपके सामने निकल के आ रही हैं। देखो क्या, आपने एक्सटर्नल फोर्स कितना लगाया था, 50 न्यूटन। आपकी फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी निकल के आई, 60 न्यूटन। देखो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कैलकुलेट करते समय हमेशा ध्यान रखें कि आपको स्टैटिक फ्रिक्शन कोएफिशिएंट को लेना है। सर ये म्यू के यहां पे क्या कर रहा है, वो शो के लिए दिया हुआ है, कोई जरूरी थोड़ी है कि हर चीज जो आपको दी हुई है उसका यूज ही करना है, भाई उसको संभाल के रखा जा सकता है। Are you getting my point? अच्छा इसका यह मतलब नहीं इसको अगले सवाल में यूज कर लेंगे, यहां यूज नहीं हुआ तो अगले सवाल में काम में ले लेंगे, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। नहीं तो पता लगा अच्छा इसमें यहां पे काम नहीं आया तो अगले सवाल में ले लूंगा मैं, ऐसे नहीं होता है। ये कोई आपके पैसे नहीं है कि इस महीने के पापा ने पॉकेट मनी दी 100 रुपया, 200 रुपया, 1000 रुपया, 100 रुपए बच गए तो उसको अगले महीने में यूज करेंगे। It is not like that. जिस सवाल के लिए डेटा दिया उसी सवाल में यूज करना है। अब हो सकता है यूज में आए, हो सकता है यूज में ना आए। तो यहां पर एक्सटर्नल वैल्यू इतनी हो गई, मैक्सिमम इतनी हो गई। सुनना, यदि यहां पर जब कभी भी फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू एक्सटर्नल फोर्स से बड़ी होती है, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू जो हमने कैलकुलेट करके निकाली है बराबर फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू जो कितनी है एक्चुअली में mu S times N, N क्या है, नॉर्मल रिएक्शन। तो आपकी बॉडी जो है वो आपकी रेस्ट में रहेगी, मतलब बॉडी चलेगी नहीं। और जब बॉडी नहीं चल रही होगी तो इस समय इस पर जो फ्रिक्शन की, जो अब फ्रिक्शन लग रहा होगा, देखो मैंने क्या बोला, static friction is a self adjusting in nature, मतलब वो उतना ही लगता है जितनी जरूरत है। तो अब इसको रोके रखने के लिए कितने की जरूरत है, 50 के बराबर की जरूरत है। तो friction force, friction force acting on body, तो इस समय बॉडी पर कितना फ्रिक्शन लग रहा होगा, तो एफ एस बराबर आंसर आएगा 50 न्यूटन। अब आप इसको ध्यान रख सकते हैं, फ्रिक्शन कितना लगेगा, एक्सटर्नल फोर्स के बराबर लग रहा होगा। ये बात क्लियर हो गई पहला सवाल से। दूसरा एक सवाल अब मैं और करवाता हूं। देखो ये सेम टाइप के सवाल मैं बाद में भी करवाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। सेम सवाल करवा रहे हैं। ये 10 केजी की बॉडी है, अब आपने यहां पर एफ एक्सटर्नल लगा दिया है 100 न्यूटन, अगेन म्यू एस बराबर आपको दिया है 0.6, म्यू के बराबर दिया है 0.4। अब क्या होगा, अब एनालिसिस करते हैं तो देखो वेट आएगा बराबर एमजी बराबर आएगा 10 इंटू दस मतलब आएगा 100 न्यूटन, और जो नॉर्मल रिएक्शन है वो भी आएगी 100 न्यूटन बराबर है। ये डब्ल्यू, ये नॉर्मल रिएक्शन दोनों निकाल लिए। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी, तो ये आएगी म्यू एस टाइम्स एन, मतलब 0.6 इंटू हंड्रेड। सॉल्व करने पर आपको आंसर वही 60 न्यूटन मिलेगा।
लेकिन इस सवाल के अंदर में देखो, आप ध्यान से देखो क्या हो रहा है। एफ एक्सटर्नल जो है वो बड़ा है फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से। फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू आ रही है उससे ये एक्सटर्नल फोर्स बड़ा है, तो इसका मतलब क्या होगा? Body will move, body will move. अब बॉडी मूव करेगी, इसका मतलब क्या आ गया? Body in motion, body in motion, body चलने लगेगी। बॉडी चलने लगेगी तो बॉडी पर कौन सा फ्रिक्शन लगेगा बेटा? काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा। स्टैटिक पिक्चर में से गायब हो जाएगा, स्टैटिक फ्रिक्शन पिक्चर में से गायब हो जाएगा। और काइनेटिक फ्रिक्शन कितना आएगा भाई? म्यू के टाइम्स एन आएगा। तो ये आएगा 0.4 इंटू नॉर्मल रिएक्शन 100 है। अब देखो ये वाला 100 और ये वाला 100 एक जैसा आ रहा है, तो आप एक काम कर सकते हैं, चाहे तो इसको 120 न्यूटन कर लो, ठीक है, ताकि डेटा अलग-अलग दिखाई दे, ठीक है, 120 कर दे, कोई दिक्कत नहीं है, अभी भी वो छोटा ही है। तो यहां आएगा 40 न्यूटन, ठीक है। तो ये काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा है। अब इसको जरा मैं देखता हूं, तो अब देखो ये जो हमारी 10 किलोग्राम की बॉडी है, हमारे पास में ये जो 10 किलोग्राम की बॉडी है, इस पर यदि आप ध्यान से देखोगे तो इधर में 120 न्यूटन का एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है और इस डायरेक्शन में काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा जिसकी वैल्यू है 40 न्यूटन। मैंने क्या बोला, काइनेटिक फ्रिक्शन की बात क्या है? काइनेटिक फ्रिक्शन आपका हमेशा ऐसे लगेगा कि वो बॉडी का अपोज करे। एक्चुअली में वो रिलेटिव मोशन का ही अपोज कर रहा है, क्योंकि देखो ये जो एक्सटर्नल फोर्स है, ये जो एक्सटर्नल फोर्स है इस बॉडी को इधर चलाना चाहता है, और फ्रिक्शन को फिजिक्स आती है, उसको मालूम है कि लगना किधर है। आपको आए या ना आए, मुझे आए या ना आए, लेकिन फ्रिक्शन को फिजिक्स आती है। और वो क्या बोलेगा कि भाई अच्छा तू इसको यहां से इधर दूर ले जा रहा है, मैं इधर लगा के कोशिश करूंगा रोकने की। अब वो कोशिश करना बस उसके हाथ में है, रोक पाएगा या नहीं रोक पाएगा इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। तो भैया इसने एफ के बराबर लग गया 40 न्यूटन, एफ के बराबर लग गया 40 न्यूटन। तो अब ओवरऑल यदि इस बॉडी को थोड़ा सा एनालिसिस करते हो फ्री बॉडी डायग्राम के बेसिस पर, एफबीडी जो आपने सीखा हुआ है, तो इस पर इस डायरेक्शन में 120 न्यूटन है, इस डायरेक्शन में 40 न्यूटन है और 10 केजी की बॉडी है। तो एक बात बताओ, क्या यहां पर एफ नेट बराबर एम ई का कॉन्सेप्ट लग जाएगा, Newton second law of motion बराबर? तो आप यहां लगाओगे एफ नेट बराबर का एम ई, तो एफ नेट कितना आएगा, बड़ा फोर्स माइनस छोटा फोर्स, बड़ा फोर्स 120 माइनस छोटा 40 बराबर मास ऑफ द बॉडी 10 और एक्सेलरेशन आपका पता नहीं। सो बताओ एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा यहां से, 120 में जाए अस्सी बटे दस मतलब 8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और ये एक्सेलरेशन की डायरेक्शन किधर होगी, जिस डायरेक्शन में आपका एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है या रियलिटी में बड़ा फोर्स लग रहा है। श्योर है क्या, कोई दिक्कत तो नहीं? श्योर? अच्छा, कोई किसी के मन में ऐसा ख्याल तो नहीं आ रहा है, मैं बता दूं पहले एक सवाल के तौर पे, जैसे ये 10 केजी की बॉडी है और ये आपने यहां पर 10 न्यूटन का एक्सटर्नल फोर्स लगा दिया, म्यू एस बराबर 0.6 और म्यू के बराबर 0.4। और सर अब देखो सर, अब देखो सर यहां पर एफ के बराबर आएगा 40 न्यूटन। तो अब आप एफबीडी बना के देखो सर, 10 केजी इधर 10 न्यूटन, इधर में 40 न्यूटन, तो सर 40 माइनस 10 बराबर 10 इंटू ए, सो सर ए बराबर 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर इस डायरेक्शन में। गलत है ये। पहली बात तो सुनो, काइनेटिक फ्रिक्शन तो तब आएगा जब पहले स्टैटिक अपनी हार मान चुका होगा। काइनेटिक फ्रिक्शन कब आएगा? जब स्टैटिक फ्रिक्शन अपनी हार मान चुका होगा। जब तक स्टैटिक फ्रिक्शन हारेगा नहीं तब तक काइनेटिक फ्रिक्शन पिक्चर में नहीं आएगा। जब तक स्टैटिक फ्रिक्शन हारेगा नहीं तब तक काइनेटिक फ्रिक्शन पिक्चर में आएगा ही नहीं। क्रिकेट का खेल देखा है? देखा है कि नहीं देखा है? क्या होता है उसमें, दो ओपनर बैट्समैन आते हैं और जब तक वो दोनों क्रीज पर टिके हुए हैं तब तक अगला फर्स्ट ऑर्डर बैट्समैन आता है क्या खेलने क्रीज पे? नहीं आता है। जब तक वो दोनों लड़ रहे हैं, जब तक वो गेंदबाजों का सामना कर रहे हैं, तब तक वही करते रहेंगे। हाँ, जब वो आउट हो जाएंगे, चाहे कैच आउट हो, चाहे विकेट डाउन हो जाए, रन आउट हो जाए, कुछ भी हो जाए, जब तक वो आउट नहीं होगा तब तक अगला खिलाड़ी मैदान में नहीं उतरेगा। ऐसे ही है काइनेटिक फ्रिक्शन। क्या होता है? बोलता है भाई पहले स्टैटिक फ्रिक्शन तुम लग लो, तुम रोकने की कोशिश करो, जब तुम थक जाओगे तब मुझे बता देना, तब मैं आके काम करूंगा। यस, तो जब तक स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है तब तक काइनेटिक के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है, बराबर। तो ऐसा नहीं है कि मन से कुछ भी लगा दिया और ये लो कर दिया सवाल, ऐसे नहीं करना, ये गलत है भाई, रॉन्ग। क्या होता है ना, कई बार ज्यादा पढ़ लेने के बाद में भी ऐसी गलतियां होने लगती हैं, ठीक है। चलो मैं यहां पर आपको एक और अच्छी सी चीज बताता हूं। जैसे यहां पर आपके पास में अब एक एम मास की बॉडी है और यहां से आपने क्या किया है, एक एफ फोर्स लगा रखा है हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पर, mu is the coefficient of friction. Static है कि काइनेटिक है? कोई नहीं, जब आपको सिर्फ म्यू लिख के दे दिया है मतलब म्यू है स्टैटिक काइनेटिक, वो जिस हिसाब से जरूरत होगी उस हिसाब से हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। यस और नो। चलो तो अब मुझे बताओ कि यदि आप इस बॉडी को चलाना चाहते हो तो जस्ट मोशन में लाने के लिए कितनी मिनिमम वैल्यू यहां पर रिक्वायर है? सवाल सुनो, find F minimum to just move body.
जरा सा सिर्फ मूव करना है। Find F minimum to just move the body, find F minimum to just move the body. तो भैया यहां पर देखो ये आपका लग रहा है mg, इसका एक कंपोनेंट इधर आएगा, एक कंपोनेंट इधर आएगा, ये आएगा F cos theta, ये आएगा F sin theta, यहां आएगी नॉर्मल रिएक्शन N। तो यहां पर आप देखोगे वर्टिकल डायरेक्शन में आएगा N plus का F sin theta बराबर mg। सो यहां से नॉर्मल रिएक्शन आएगी mg minus का F sin theta. अब एक बात बताओ, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी? तो आप कहोगे फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू जो है, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू आएगी म्यू टाइम्स एन, मतलब फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू आएगी कितनी? Mu times M G minus का F sine theta. Mu times N मतलब म्यू टाइम्स एम जी माइनस का एफ साइन थीटा। अब आप इस बॉडी को चलाना चाहते हो तो find F minimum to just move, just move कराना है, इसका मतलब क्या है कि जो जो एफ कॉस थीटा है वो या तो ग्रेटर देन हो जाए या इक्वल हो जाए। इक्वल पे जस्ट चलने वाली सिचुएशन आ जाएगी, जस्ट मूव, उससे इतू सा ज्यादा लगाओगे तो मोशन आ जाएगा। तो एफ कॉस थीटा जो ग्रेटर देन और equal to mu times friction की maximum value M G minus F sine theta होना चाहिए। यस और नो, सही बात है। चलो अब जरा मैं इस इक्वेशन को वापस से लिख रहा हूं यहां पर, F cos theta greater than और equals to mu M G minus mu F sine theta. इसको इधर लेके आ जाऊंगा तो एफ कॉस थीटा प्लस का mu F sine theta greater than और equal to mu M G. F आएगा यहां पर कॉमन, तो ये आएगा म्यू साइन थीटा प्लस का कॉस थीटा ग्रेटर देन और equal to mu M G, और यहां से F should be greater than और equal to mu M G upon mu sine theta plus का कॉस थीटा। ये आपकी एफ ग्रेटर देन और इक्वल टू आ गया। मतलब आप यहां पर क्या लिखोगे, एफ मिनिमम जो है वो आएगा mu M G upon mu sine theta plus का कॉस थीटा, ये यदि थीटा दिया है तो। लेकिन यहां पर आगे चल के आपको पता लगेगा कि कई बार ये इस फॉर्मेट में नहीं रहता है, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल बन सकता है। एफ की मिनिमम वैल्यू, एफ की मिनिमम वैल्यू, यस, थीटा दे दिया, म्यू दे दिया, मास दे दिया, लेकिन कई बार है ना वो कुछ इस प्रकार से देता है, it is something like that कि आपको आ, सवाल को समझने में थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो मैं एक आपको एक चीज बताता हूं, वो क्या है, ए साइन थीटा प्लस का बी कॉस थीटा, यदि ये एक आपका फंक्शन गिवन है तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू है और मैक्सिमम वैल्यू है वो हमेशा under the root of A square plus B square minus से लेकर के चलो ए साइन थीटा प्लस का B cos theta less than equals to under the root of A square plus B square, ठीक है। लेकिन हम लोग इनको जरूरत के समय पे इसको मोल्ड कर लेते हैं और इसको हम जीरो ले लेते हैं, ठीक है। इसको क्या ले लेते हैं, जीरो ले लेते हैं। मतलब ये है कि इस फंक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो निकल के आती है under the root of A square plus B square, ठीक है। ये ध्यान रखना है। ये नीचे का क्या हुआ सर, ये क्या बता दिया, कुछ पल्ले नहीं पड़ा, छोड़ दो, इस पर दिमाग मत लगाओ, ये थोड़ा हायर मैथमेटिकल ऑर्डर है, आप इसको ध्यान रखो। A sine theta plus B cos theta की जो मैक्सिमम वैल्यू पॉसिबल है वो आपकी under the root of A square plus B square होती है। तो यहां से देखो इसको मैं और थोड़ा सा आगे यदि उठा के ले जाऊं तो एफ मिनिमम जो आएगा, जो अभी आपका म्यू एम जी हो रहा था अपॉन क्या था, म्यू साइन थीटा प्लस का कॉस थीटा हो रहा था, तो और थोड़ा सा आगे एडजस्ट करूं तो एफ मिनिमम जो है वो mu M G upon under the root of one plus का म्यू स्क्वायर हो सकता है। ये एकदम थोड़ा सा आगे चला गया, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं होगी, बोलो भाई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इस पे आपके तमाम तरह के सवाल बनाए जा सकते हैं, सीधे सीधे सवाल यहां पर पूछे जा सकते हैं, यस और नो। चलो अब हम एक काम करते हैं, समझते हैं क्या, ये आपके पास में एम मास की बॉडी है और ऐसे ही यहां पर भी एक एम मास की बॉडी है। मैंने क्या किया, एक थीटा एंगल पर एक फोर्स लगाया एफ हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पर, और इस बॉडी में एक्सेलरेशन ए, ए वन आया है यदि ये म्यू है, और यहां से यहां पर आया है थीटा एंगल पर same amount of force F, ये म्यू, और इसका जो एक्सेलरेशन आया है वो आया है ए टू, ठीक है। चलो बताओ, यदि मैं आपसे पूछूं ए वन बड़ा होगा या ए टू बड़ा होगा, तो you will say that A one is greater than A two, क्योंकि to pull is easier than pushing, खींचना धक्का देने की तुलना में आसान होता है। ऐसा क्यों होता है? तो देखो क्या होता है ना, ये जब ऐसे जाता है, ठीक है, तो ये आपका एफ हो जाएगा ये वाला एंगल थीटा आएगा तो ये आएगा एफ कॉस थीटा, ये आएगा यहां पर एफ साइन थीटा, ये आएगा एम जी और ये आएगा नॉर्मल रिएक्शन। क्लियर? समझिए। वैसे ही यहां पर ये एम जी तो है ही है, अब इसका एक कंपोनेंट इधर आएगा एफ कॉस थीटा और एक आएगा एफ साइन थीटा और ये आएगा नॉर्मल रिएक्शन। ठीक है, अब इस वाले केस का नॉर्मल रिएक्शन लिख के देखिए तो इस वाले केस के लिए जो नॉर्मल रिएक्शन आएगा वो आएगा एन बराबर एम जी प्लस का एफ साइन थीटा, जबकि इस वाले केस का जो नॉर्मल रिएक्शन आएगा वो आएगा एम जी माइनस का एफ साइन थीटा। ठीक है, तो यहां से आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट डेवलप होना चाहिए, और वो पता है क्या है कि जब जैसे वो ग्रास कटर वाला एक कॉन्सेप्ट है, आपने देखा होगा, जब घास काटनी होती है तो उसको ऐसे पीछे से दबाते हैं और ऐसे पीछे से चलते हैं, लेकिन जब उसको कहीं ले जाना होता है तो उसको ऐसे आगे से खींचते हैं और ले जाते हैं, क्योंकि खींचना धक्का देने की तुलना में ज्यादा आसान होता है। यस और नो, मैं उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आया होगा। यस और नो, यस और नो। <clears throat> चलो, और भी अलग-अलग वैरायटी के सवाल बनाए जा सकते हैं, इस बात को ध्यान रखना है। मतलब, अ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऐसे ही टाइप की वैरायटी के सवाल आएंगे। जब सवालों का देखो एक लेक्चर जब मैं जिसमें एमसीक्यू लूंगा उसके अंदर में भी मैं आपको चीजें कवर करवाऊंगा, लेकिन पहले अभी कुछ थियोरेटिकल चीजें कवर करवा देता हूं ताकि मेन मेन चीजें यहां पर आपकी कवर हो जाए। ठीक है, जैसे मान के चलो, देखो मान के चलो यहां पर एक स्मूथ सरफेस पर एक एम मास का ब्लॉक रखा है। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, ये प्लेन तो ऐसे ही था, इस प्लेन को हम उठाना चालू करते हैं एक साइड से और उठाते उठाते किसी एंगल तक पहुंच जाते हैं। ध्यान से सुनना, ये प्लेन ऐसी था लेकिन हमने क्या किया, इसकी एक साइड को उठाना ही चालू किया। अब उठाना चालू करेंगे तो क्या होगा कि इस पर एक जो ब्लॉक रखा है वो बहुत देर तक, देखो जब मैं इस, इसकी पोजीशन यहां बनाऊंगा, समझना जरा, जब इस प्लेन की पोजीशन यहां पर है या यहां पर है तो अभी ब्लॉक रेस्ट पर है, वो चल ही नहीं रहा है, लेकिन ये थीटा एंगल जहां पर बना है वहां पर ये ब्लॉक है ना अबाउट टू मूव है, अबाउट टू मूव है, मतलब बस चलने ही वाला है। ये वो वैल्यू है जहां पर आपका ब्लॉक जो है वो चलने ही वाला है। तो ये जो एंगल होता है यहां पर, इस एंगल की बड़ी अहमियत होती है। इस एंगल, इस एंगल की क्या है, बड़ी ही अहमियत होती है। क्यों ऐसी होती है अहमियत? अहमियत का मतलब समझ में आ रहा है, इंपॉर्टेंस।
सिंपल प्लेन रखा था, धीरे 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 उठाना चालू किया। तो ये वो सिचुएशन है या ये वो पोजीशन है जहां पर इस इंक्लाइन प्लेन का एंगल कितना है, थीटा है। इस एंगल का, इसका एंगल कितना है, थीटा है। यहां पर ब्लॉक जो है it is about to move, block is about to move, मतलब चला नहीं है लेकिन थोड़ा सा इत्तू सा भी मैं ऊपर उठा दूं तो ब्लॉक स्लिप मार जाएगा, स्लाइड कर जाएगा। तो इस एंगल को हम कहते हैं एंगल ऑफ फ्रिक्शन। इसे क्या कहते हैं, एंगल ऑफ फ्रिक्शन। और ये जो है ये होता है टेन थीटा बराबर म्यू, या फिर मैं कहूं थीटा बराबर टेन इनवर्स म्यू के बराबर आता है। किसके बराबर आता है, थीटा बराबर आता है टेन इनवर्स म्यू के बराबर यहां पर निकल के आता है। इसको आपको यहां पर ध्यान में रखना है, ठीक है। इसमें कोई गलती तो नहीं करेगा ना, देखो कोई गलती नहीं करनी है, नहीं तो बहुत दिक्कत वाला काम यहां पर हो जाएगा, ठीक है। श्योर है ना, और कुछ चीजें तो नहीं है जो हमको यहां पर सीखनी है? नहीं बेटा, देखो ये मेन चीजें थी, हालांकि इसमें आ, और भी चीजें हैं जिनको हमको यहां पर देखना है। धीरे धीरे देखो एक बात को समझो, चीजों को एक साथ नहीं, धीरे धीरे करके खाना चाहिए, है ना। जैसे आपके घर में मिठाई आई तो ऐसा थोड़ी है कि बैठ, बैठ के एक किलो आई तो एक ही बार में एक किलो खा गए। थोड़ा थोड़ा आराम आराम से एकदम स्वाद ले लेके खाना चाहिए। ऐसे सवालों में, कॉन्सेप्ट में जब भी आप सीख रहे हो तो थोड़े थोड़े कॉन्सेप्ट को पकड़ते हुए आगे बढ़ना चाहिए। यस और नो। तो इस पे सवाल कैसा आता है, इस पे सवाल आता है कि आ, मतलब सवाल देखो मैं बोल के बताता हूं, ऐसे लिखूंगा तो थोड़ा दिक्कत हो जाएगा। आपके पास में एक सरफेस है जिस पर एक एम मास का ब्लॉक है, इसको उठाया जाता है और when the angle is 37 degree the block starts sliding, then what is the value of friction, what is the value of coefficient of friction for the surface and block। तो भैया आप सीधा सीधा लिख दीजिए, म्यू बराबर आएगा tan थीटा, ये सीधा सवाल हो जाएगा। तो म्यू बराबर आएगा tan 37, 37 डिग्री पर वो चलने लग गया है तो ये कितना आ जाएगा tan 37 मतलब थ्री बाई फोर, खत्म। मतलब म्यू बराबर आ जाएगा zero point seven five, that is the answer, खत्म सवाल। ऐसे सवाल बनते हैं, ऐसे सवाल बनते हैं, बन सकते हैं। अब यहां पर एक चीज और आती है और आ, आ, ये जो चीज है उसको मैं क्या बोलता हूं, समझते हैं जरा कि हमारे पास में आपको एक चीज रिकॉल हो रही होगी, एक चीज नहीं मतलब एक कॉन्सेप्ट रिकॉल हो रहा होगा। देखो क्या हमारे पास में यदि एक इंक्लाइन प्लेन है थीटा, ठीक है, इंक्लाइन प्लेन है थीटा, और ये है स्मूथ, ये क्या है स्मूथ, और इस पर यदि मैंने एक एम मास की बॉडी को रख दिया और छोड़ दिया, देखो स्मूथ प्लेन पर एम मास की बॉडी को रखा और छोड़ दिया, तो क्या होगा, ये आपका स्लाइड करना स्टार्ट करेगा विद एक्सेलरेशन ए, यस और नो। तो कितना आएगा, ये जो एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा जी साइन थीटा। कितना आएगा, जी साइन थीटा, बराबर है। स्मूथ इंक्लाइन प्लेन पर जब बॉडी को रिलीज किया जाता है तो वो बॉडी, तो वो बॉडी जी साइन थीटा के एक्सेलरेशन से नीचे आती है। लेकिन एक बात बताओ, कोई जरूरी तो नहीं है ना कि हमेशा आपको जो सरफेस है वो स्मूथ ही मिले, क्यों? मतलब अब हमारे पास में ऐसा भी तो हो सकता है, ये थीटा एंगल है, यहां पर कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है, और एक बॉडी एम मास की है और इसे ऊपर से क्या किया गया है, वही रिलीज किया गया है। तो अभी भी तो इसका एक्सेलरेशन आ सकता है, लेकिन ये जो एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा g sine theta minus mu g cos theta. ध्यान से सुनना, ए बराबर जी साइन थीटा माइनस का म्यू जी कॉस थीटा। इस एक्सेलरेशन से ये बॉडी क्या करेगी, नीचे आने की कोशिश करेगी। इस एक्सेलरेशन से बॉडी नीचे आने की कोशिश करेगी। लेकिन यहां पर एक बात ध्यान से देखो, मान के चलो ऐसी सिचुएशन है, ये थीटा एंगल है, और अब इसका मैं डेरिवेशन नहीं करवा रहा हूं, लेकिन ध्यान रखना है आपको ये वैल्यू, ठीक है। अब यहां पर क्या हो रहा है, मान के चलो एक एम मास की वैल्यू की बॉडी है, एम मास की बॉडी है, इसको we not initial velocity से क्या किया जा रहा है, प्रोजेक्टाइल किया जा रहा है या थ्रो किया जा रहा है इस इंक्लाइन प्लेन पे। तो क्या होगा, तो जब ये बॉडी ऊपर जा रही होगी तो इस पर यहां पर एक चीज और कंसीडर करना है, वो है म्यू। तो इस पर क्या लग रहा होगा, इस पे एक रिटार्डेशन लग रहा होगा जो इसे रोकने की कोशिश करेगा। तो रिटार्डेशन के लिए माइनस लगा दिया और जो वैल्यू आएगी वो आएगी जी साइन थीटा प्लस का म्यू जी कॉस थीटा। ध्यान रखना दोनों में क्या डिफरेंस है। ऊपर से आपने छोड़ दिया तो g sine theta minus mu g cos theta, नीचे से आप we not velocity से उसको थ्रो कर रहे हो, बॉडी ऊपर की डायरेक्शन में जा रही है लेकिन रिटार्डेशन पीछे लग रहा है, वो कितना लग रहा है, minus time g sine theta plus का Mu g cos theta, minus time g sine theta plus का mu g cos theta. Yes और नो, ये एक कॉन्सेप्ट है, इस पर सीधा सीधा सवाल बन सकता है। अब मैं आपसे सीधा सवाल पूछ सकता हूं, ठीक है। अब बताओ, चलो एक 37 डिग्री के इंक्लाइन प्लेन पर, 37 डिग्री के इंक्लाइन प्लेन पर आपका, अ, म्यू बराबर 0.1 की एक बॉडी है, इंक्लाइन रिलीज कर दी गई है। सवाल कर सकते हो क्या? लो एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको। 37 डिग्री, ये एम मास से कोई मतलब ही नहीं है भाई आपको। म्यू बराबर दिया है 0.1, लो बताओ एस कितना आएगा, एक्सेलरेशन आएगा जी, जी मतलब 10 को बाहर रहने दो, साइन 37 तीन बटा पांच माइनस म्यू 0.1 इंटू चार बटा पांच। सो यहां पर ए बराबर देखो 5 कॉमन लेके आएगा 2 इंटू और ये आएगा 3 माइनस का 0.4, तो एक्सेलरेशन जो आएगा वो आएगा 2 इंटू 3 में से 0.4 के तो आएगा 2.6, 5.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। लेकिन यही सवाल में मैं आपसे ऐसा पूछ सकता हूं, लो भैया 37 डिग्री के इंक्लाइन प्लेन पर आपकी एम मास की बॉडी है और उसे मैंने 20 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से ऊपर थ्रो किया है और वही म्यू बराबर 0.1 है, तो रिटार्डेशन बताओ क्या दिक्कत होगी बताओ। तो ए बराबर आएगा माइनस का 10 इंटू तीन बटा पांच प्लस 0.1 इंटू चार बटा पांच, कॉस 37 फोर बाई फाइव। ए बराबर फॉर्मूला लगा रहा हूं, बस 5 कॉमन आके माइनस का 2 इंटू 3 प्लस का 0.4, तो ए बराबर आएगा चार तीन चार minus six point eight metre per second square का क्या आ रहा है एक्सेलरेशन, रिटार्डेशन, बराबर। ये सवाल बनता है, इसमें सिंपल सा सवाल होता है जिसको आपको यहां पर करना है। इसमें कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है ना, इसमें कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, यस और नो। एक चीज और आती है आपके पास में, यहां पर एक थीटा एंगल का और म्यू कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन का एक इंक्लाइन प्लेन है और इस पर एम मास की बॉडी रखी है और इस पर हम एक फोर्स लगा रहे हैं जो कि इसे रोकने का काम कर रहा है, जो कि इसे रोकने का काम कर रहा है। तो यहां पर सवाल पूछा जाता है, find the range of F, find the range of F so that M is, लिखा जाता है या तो इन इक्विलिब्रियम, या तो ऐसे लिख देते हैं कि एम क्या है इक्विलिब्रियम पे है, या लिख देते हैं कि ब्लॉक इज एट रेस्ट। सीधा सीधा रिजल्ट याद करना है क्योंकि मैं उस रिजल्ट को डिराइव नहीं करवाऊंगा। और ये जो रिजल्ट है आपको यकीन मानिए इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। यही रिजल्ट भी है, कैसे है तो एफ की जो वैल्यू होगी वो M g sine theta minus mu m g cos theta से less than equal to F less than equal to M G sine theta plus का mu M g cos theta इसके बीच में होगी। ये रिजल्ट याद रखना है। स्टैंडर्ड टाइप का सवाल बन, बन सकता है। देखो मैं ये नहीं कह रहा, हमेशा मैं आपको बोलता हूं बेटा, मैं वो पॉसिबल चीजें आपको पूरी करा के चलता हूं। हो सकता है सवाल पूछे, हो सकता है नहीं पूछे। जैसे अब यहां पर मैं क्या बोल रहा हूं, फाइंड रेंज। ये जो है ना, ये एफ की रेंज है, मिनिमम वैल्यू इतनी, मैक्सिमम वैल्यू इतनी, इतनी रखोगे तो ये ब्लॉक क्या है, हमेशा रेस्ट पर बना रहेगा। ब्लॉक क्या है, रेस्ट पर बना रहेगा। एक बात समझ लीजिए यहां पर, देखो मैं सारे टॉपिक्स यहां पे कवर करता हुआ चल रहा हूं, जितने मैक्सिमम पॉसिबल टॉपिक हैं, क्योंकि जब इसके बाद दो ही टॉपिक बचे हैं अब आपके, दो कह लो या तीन कह लो। आ, देखो एक कौन कौन सा बच गया है, एक तो आपका ब्लॉक ओवर ब्लॉक बच रहा है, एक आपका पुली ब्लॉक सिस्टम में फ्रिक्शन। देखो पुली ब्लॉक सिस्टम तो पूछते भी नहीं है, तो इसलिए वो टेंशन नहीं है, लेकिन blocks connected with the string, दो ब्लॉक्स को स्ट्रिंग से कनेक्ट करो और उसमें फ्रिक्शन लगा दो। कॉन्सेप्चुअल सवाल है, बड़े ही आराम से हम उनको यहां पर टैकल कर सकते हैं, तो इसलिए उनसे घबराने की कतई आवश्यकता नहीं है, उनसे घबराने की कतई आवश्यकता नहीं है। थोड़ा सा और मैं यहां पर बता दूं कि जब टेंशन, फ्रिक्शन और स्ट्रिंग का जब कॉन्सेप्ट आता है, किसका किसका, फ्रिक्शन और स्ट्रिंग का कॉन्सेप्ट आता है, तो पहले पिक्चर में फ्रिक्शन आता है और टेंशन बाद में आता है। पहले कौन आएगा, फ्रिक्शन आएगा। अब मेरा पानी भी खत्म हो रहा है, मैं थोड़ी पानी की बोतल भी भरवा लूं और उसके बाद आगे स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। दो चीजें बची है, उनको हमको फिनिश करना है। चलो तो हमारी बोतल आ रही है, तब तक भर रही है, तब तक हम लोग एक टॉपिक को आगे कवर करा देता हूं। अब देखो मैंने जैसे कि आपको बता भी दिया है, दो ही टॉपिक बचे हैं अभी। एक तो वो टेंशन के साथ में हमको आगे बढ़ना है, टेंशन और फ्रिक्शन को कंबाइन करते हुए, और एक टॉपिक कौन सा है, ब्लॉक ओवर ब्लॉक वाला। ठीक है, ब्लॉक ओवर ब्लॉक थोड़ा सा हायर लेवल है, लेकिन कोई डरने की बात नहीं है। अब ये जो टॉपिक है समझिए, इसमें एक बहुत ही फेमस सा एक सवाल है, और वो सवाल क्या है, एक्चुअली ये एक स्टैंडर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन है जो कॉन्सेप्ट को समझने में काम में आता है। क्या हो रहा है, यहां एक स्ट्रिंग से ये आपका एक एम मास का ब्लॉक जुड़ा हुआ है, यहां पर कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है म्यू, और यहां पर आपने एक एक्सटर्नल फोर्स लगा दिया है एफ। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत? अब कहा यह जा रहा है कि क्वेश्चन देखो आपको बहुत सी स्टैंडर्ड बुक में मिल जाएगा ये वाला सवाल, draw the graph of tension versus F external, यदि फोर्स एफ को धीरे धीरे बढ़ाया जा रहा है। ठीक है, कहानी की शुरुआत कैसे करेंगे, तो देखो यहां पर क्या हो रहा होगा, सबसे पहले समझते हैं। ये एक एम मास का ब्लॉक है, तो यहां पर आपका mg लगेगा वेट, ये आपकी एक नॉर्मल रिएक्शन लगेगी, और जो यहां पर फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू होगी वो आएगी म्यू एम जी। इसमें मुझे नहीं लगता है कि किसी को कोई डाउट होना चाहिए। This is the maximum value of friction, जो कि लिमिटिंग फ्रिक्शन है। अब यहां पर एक बात समझिए, सवालों में यहां पर अब इस स्ट्रिंग में एक टेंशन भी लग रही होगी, लग रही होगी नहीं लग रही? तो जैसे जैसे आप एफ को बढ़ाओगे तो अब यहां पे दो पॉसिबिलिटी है। कौन कौन सी दो पॉसिबिलिटी है कि या तो मैं मानूं कि फ्रिक्शन पहले लगा या फिर मैं मानूं टेंशन पहले लगा। बात समझ में आ रही है? या तो मैं मानूं कि टेंशन पहले पिक्चर में आया या फिर मैं मानूं कि फ्रिक्शन पहले पिक्चर में आया। तो यहां पर एक बात ध्यान रखनी है हमको, और वो क्या है, पहले फ्रिक्शन आएगा, पहले फ्रिक्शन आएगा और बाद में टेंशन आएगा, बाद में टेंशन आएगी। पहले फ्रिक्शन आएगा और बाद में टेंशन आएगी। इसका मतलब पता है क्या है? देखो अब जैसे इसको पहले यहां पे, जैसे कोई एक सवाल, जैसे मैं यहां पे एक सवाल बनाया था आपके लिए, कहां गया फ्रिक्शन वाला, हां ये रहा। जैसे ये वाला सवाल था 120 न्यूटन वाला है, तो यहां पर आप देख रहे हो कि आपका फ्रिक्शन की फोर्स इतनी है, या फिर ये आ, ये वाला सवाल जैसे 10 न्यूटन वाला सवाल है, तो यहां पर स्टैटिक फ्रिक्शन कितना लग रहा है, 60 न्यूटन का मैक्सिमम फ्रिक्शन लग रहा है। तो फ्रिक्शन ज्यादा है तो ब्लॉक चल ही नहीं पा रहा है। चल पा रहा है क्या? नहीं चल पा रहा है। तो ऐसे ही क्या होगा यहां पर, अब इस चीज को थियोरेटिकली यहां पे हमको समझना है। देखो क्या होगा कि जैसे आपने एफ एक्सटर्नल बराबर वन न्यूटन का फोर्स लगा दिया, बराबर, तो जैसे ही आप वन न्यूटन का एफ एक्सटर्नल का फोर्स लगाओगे तो फ्रिक्शन जो लगेगा वो वन न्यूटन पे लग जाएगा। मैं मान लेता हूं कि फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू पॉसिबल है वो मान लेते हैं दस न्यूटन, ठीक है, अभी के लिए दस न्यूटन मान लेते हैं, जो भी आया होगा डेटा, लेकिन हमने मान लिया, समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से समझो। तो मैंने एक एक्सटर्नल फोर्स वन न्यूटन लगाया तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू दस न्यूटन तक जा सकती है। तो अब फ्रिक्शन क्या करेगा, अपने आप को वन न्यूटन लगा लेगा। जैसे ही फ्रिक्शन वन न्यूटन लगेगा तो टेंशन जीरो, ब्लॉक अभी भी रेस्ट पर है, तो अब ये फ्रिक्शन लग रहा है। फिर आपने इसको दो न्यूटन कर दिया तो ये भी कितना आ जाएगा, दो न्यूटन, और टेंशन अभी भी जीरो।
फिर थ्री न्यूटन कर दो, ये तीन newton, tension zero, and so on. जब तक ये दस न्यूटन नहीं होगा, फ्रिक्शन की वैल्यू दस न्यूटन नहीं होगी, तब तक टेंशन क्या रहेगी? जीरो रहेगी। तब तक टेंशन क्या रहेगी? जीरो। अब फ्रिक्शन अपनी पूरी ताकत का यहां पर प्रयोग कर चुका है, तो जैसे ही आपका एफ एक्सटर्नल आपने ग्यारह न्यूटन लगा दिया तो स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी रहेगी? दस, क्योंकि ये दस से आगे बढ़ ही नहीं सकती। अब ये दस नहीं बढ़ सकती तो अभी भी ये ऐसा तो है नहीं ना कि ब्लॉक यहां से भाग जाएगा, ब्लॉक यहां से नहीं भागेगा, तो टेंशन अब कितनी आ जाएगी? वन न्यूटन। आगे देखो, एक्चुअली इससे पहले एक बार और बना देता हूं, रुको थोड़ा सा लास्ट से लेता हूं कि एफ एक्सटर्नल बराबर नौ न्यूटन था, स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू नौ न्यूटन थी और टेंशन अभी आपका जीरो है। अब एक न्यूटन बढ़ा दिया मैंने एक्सटर्नल फोर्स, तो ये दस न्यूटन हो जाएगा, स्टैटिक फ्रिक्शन भी बढ़ जाएगा दस न्यूटन, टेंशन अभी भी जीरो, क्योंकि फ्रिक्शन अभी रोक के रखा है, ब्लॉक को चलने नहीं दे रहा है। लेकिन जैसे ही आपने एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू ग्यारह न्यूटन करी तो फ्रिक्शन तो अपनी मैक्सिमम वैल्यू दस न्यूटन तक ही लगेगा, इससे आगे लग ही नहीं सकता। भाई फ्रिक्शन की मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू हमने कितनी डिफाइन करी है, हमने मान रखी है दस ही लग सकता है, तो दस तक ये लग जाएगा। तो अब टेंशन पिक्चर में आना चालू होगा और टेंशन लगेगी कितनी? वन न्यूटन। अब टेंशन कितनी लगेगी? वन न्यूटन। फिर आगे देखो, मान लो कि आपने एक्सटर्नल फोर्स को थोड़ा और बढ़ाया एक न्यूटन से, तो आपने कितना कर दिया? बारह, तो स्टैटिक फ्रिक्शन अभी भी कितना लगेगा? दस न्यूटन। तो अब टेंशन कितनी लगेगी? दो न्यूटन लगेगी। तो अब आप यहां पर एक चीज को ऑब्जर्व कीजिए, और वो क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, देखो यहां से यहां पे एक्सटर्नल फोर्स कितना बढ़ा? वन, यहां पे भी प्लस वन आ गया, यस और नो। स्टैटिक फ्रिक्शन यहां पर मैक्सिमम वैल्यू को अचीव करने के बाद कांस्टेंट हो गया है, और टेंशन देखो यहां पर भी प्लस वन बढ़ा है और यहां पर भी प्लस वन बढ़ रहा है। अब ये जो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू लगी है वो क्या है? म्यू एम जी के बराबर होगी, यस और नो। और जब तक म्यू एम जी है, मतलब ये फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू म्यू एम जी है, और ये वाली जो एक्सटर्नल मैक्सिमम वैल्यू जहां पर एफ एक्सटर्नल जो है, जिस जगह तक आपका F external mu M G के बराबर हो रहा है, उस जगह तक आपका टेंशन क्या है? जीरो है। उस जगह तक टेंशन क्या है? जीरो। लेकिन सर देखो यहां से देखोगे तो one newton, two newton, three newton में फ्रिक्शन तो one newton, two newton, three newton है, तो इसका मतलब यह है कि जितना आप एफ एक्सटर्नल बढ़ा रहे हो उतना ही स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू बढ़ रही है। लेकिन इसकी बढ़ने की एक मैक्सिमम लिमिट है म्यू एम जी तक, उसके आगे, उसके आगे एक्सटर्नल सॉरी उसके आगे फ्रिक्शन फोर्स बढ़ नहीं सकता है, वो उसकी मैक्सिमम लिमिट है, यस और नो। तो अब आप सोचो यदि आपको ग्राफ बनाने को बोला जा रहा है, ये है, ये आपका एफ है एक्सटर्नल और ये है टेंशन। तो अब आप बताओ, जैसे मैं मान लेता हूं एफ एक्सटर्नल की वो वैल्यू जहां पर फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू लग चुकी है वो कितनी होगी? म्यू एम जी। तो यहां तक आपका टेंशन लग रहा है क्या? नहीं, टेंशन जीरो है, मतलब यहां तक तो आपका टेंशन क्या है? जीरो।
यहां तक टेंशन क्या है? जीरो। और यहां से क्या हो रहा है, यहां से आगे ये हो रहा है कि आप देखो आपने एक्सटर्नल फोर्स को वन न्यूटन से बढ़ाया तो टेंशन भी वन से बढ़ गई, एक्सटर्नल फोर्स को प्लस वन और कर दिया, यहां पे प्लस वन हो गई, लाइन के लाइन मैच करो तो हम क्या पाते हैं कि यहां से जितना एक्सटर्नल फोर्स बढ़ता है उतना ही टेंशन भी बढ़ते जा रही है। सो ये एक इस प्रकार से इसका ग्राफ आता है, ठीक है। तो यहां से आपने क्या कॉन्सेप्ट सीखा? आपने कॉन्सेप्ट ये सीखा कि जब कभी भी सवाल में, जब कभी भी सवाल में फ्रिक्शन और टेंशन दोनों सिचुएशंस यहां पर आपको दिख रही हैं, तो उस स्थिति में पहले कौन आएगा? फ्रिक्शन आएगा, टेंशन बाद में आएगी। इसका मतलब यह है कि जैसे देखो यहां पर यदि मैं उसको समझाने के उद्देश्य से फिर से दोबारा यदि मैं बताता हूं तो क्या होगा, चीजों को देखते हैं कि देखो यदि मैं ये कहता हूं कि भैया टेंशन पहले आ गई, मान लेते हैं टेंशन पहले आ गई, तो देखो ये क्या हो जाएगा, टेंशन इसको खींचेगी तो ये सिचुएशन ऐसे बन जाएगी। भाई इलास्टिसिटी वाला चैप्टर जो कि आपने अभी नहीं पढ़ा है, लेकिन यदि टेंशन को पहले मान लिया तो देखो यहां पर इसकी शेप में चेंज आ जाएगा, क्योंकि रस्सी तो खींचेगी, मतलब ये जो है ऐसा खिंचा हुआ चला आ जाएगा, क्योंकि टेंशन उसके, टेंशन तो इसको बढ़ने से तो रोक रहा है, तो ये चीजें तो यहीं पर रुकी हुई है, लेकिन ये यहां पर ऐसा शेप में आ जाएगा, तो ये सिचुएशन कॉम्प्लेक्स हो जाएगी, ठीक है। तो इसी बेसिस पर माना गया है और ये प्रैक्टिकली देखा गया है कि फ्रिक्शन पहले आता है और फिर टेंशन आता है, तो इसी के बेसिस पर सवाल बनते हैं। अब ये तो मैंने सिंगल सिस्टम वाला यहां पर सवाल बताया है, लेकिन रियलिटी में जो आपको सवाल मिलेगा वो कुछ ऐसा मिलेगा। देखो इस, अब इस कॉन्सेप्ट को मैंने कॉन्सेप्ट बताया, लेकिन इसको मैं न्यूमेरिकल के बिना समझा नहीं सकता। देखो मैकेनिक्स में कुछ लिमिटेशंस होती हैं, क्या कि इसके बाद even though you will get a numerical lecture from our side, मैं एक आपको न्यूमेरिकल वाला लेक्चर और दूंगा, लेकिन एक बात समझिए, मैकेनिक्स जहां तक चल रही है, जब तक मैं आपको बोलूं कि ग्रेव, रोटेशन तक आप कहिए, रोटेशन तक, इवन दो अब जैसे ये आज फ्रिक्शन वाला टॉपिक खत्म हो जाएगा, उसके बाद जावेद सर आपके लेक्चर लेंगे वर्क एनर्जी पावर और system of particles and rotational motion के। तो यहां तक सिचुएशन ऐसी है कि कॉन्सेप्ट कई बार लॉज ऑफ मोशन चैप्टर का तो पूरा फंडा यही है कि भाई न्यूमेरिकल से ही कॉन्सेप्ट समझ में आता है। तो इसी के लिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के मैं क्या करता हूं कि हमारे पास मैं एग्जाम्पल के तौर पे एक ब्लॉक बना देता हूं। यहां पर है आपके पास में एक टू केजी का ब्लॉक, इसको एक स्ट्रिंग से कनेक्ट किया है और ये है यहां पर पांच केजी का ब्लॉक। मैं इसको इधर खींच रहा हूं पच्चीस न्यूटन के फोर्स से, मैं इसको इधर खींच रहा हूं पंद्रह न्यूटन के फोर्स से। यहां पर जो म्यू है उसकी वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव और यहां पर म्यू की वैल्यू है जीरो पॉइंट फोर। अब सवाल में पूछा जाता है एक्सेलरेशन और टेंशन, यही सवाल यहां पर बनते हैं, यही सवाल यहां पर बनते हैं। अब इन सवालों को सॉल्व करने का एक स्टेप वाइज प्रोसेस होती है। सवाल समझिए, ऐसी वैरायटी का सवाल देखिए। अब देखो मैंने म्यू की वैल्यू भी अलग-अलग दे दी है, सर म्यू एस और म्यू के भी अलग-अलग कर दो, भाई प्राण पखेरु उड़ जाएंगे। उतने लेवल का सवाल आपको नहीं पूछने NEET में भाई।
मैं तो बोल रहा हूं कि वो तो दोनों समान दे देंगे म्यू भी, हो सकता है वो म्यू की वैल्यू भी सेम देंगे। यदि आपको सवाल दिया, इसका लेवल आपके एग्जाम से थोड़ा सा मैं ऊपर जा रहा हूं, मानो यदि बाई चांस एग्जामिनर का मन किया कि नहीं सवाल का थोड़ा सा लेवल बढ़ा के देंगे, भाई हम बच्चों को हलवा सवाल नहीं देंगे, तो भैया इससे ज्यादा लेवल नहीं देंगे। ये भी मैक्सिमम लिमिट तक पहुंच गया NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से। हाँ, यदि आप जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करो तो मुझे यहां पर म्यू एस लिखना है, म्यू के लिखना है, म्यू एस लिखना है और म्यू के लिखना है। ठीक है, तो स्टेप क्या है? सबसे पहला प्रोसेस, पहला स्टेप क्या करो, find net external force, find net external force. सबसे पहला स्टेप क्या परफॉर्म करना है आपको, नेट एक्सटर्नल फोर्स यहां पर कैलकुलेट करना है। दूसरा स्टेप क्या करना है, find net maximum value of friction. Friction की मैक्सिमम वैल्यूज को भी फाइंड आउट करना है, नेट फ्रिक्शन यहां पर बताना है, नेट फ्रिक्शन कितना लग रहा होगा। तीसरा, उसके बाद में यहां पे compare, compare F external and friction, compare करके क्या पता लगेगा, कंपैरिजन से आपको पता लगेगा ब्लॉक एट रेस्ट और मोशन, ब्लॉक एट रेस्ट और मोशन का यहां पर पता लगा लीजिए। अब देखो यहां पर क्या होता है, यदि ब्लॉक रेस्ट पर है, ब्लॉक क्या है, रेस्ट पर है, तो उसके पश्चात क्या करना है, इसके पश्चात आपको क्या करना है, apply limiting friction, limiting friction on one block and remaining will be tension, remaining will be tension, ठीक है, and solve further drawing FBD, drawing FBD. लेकिन कोई जरूरी थोड़ी है कि ब्लॉक रेस्ट पर ही हो, यदि ब्लॉक मोशन में है, ब्लॉक क्या है, मोशन में है, तो उस समय आपको क्या करना है, apply limiting friction and tension and solve by F net बराबर एम ए। ठीक है, तो मैं यहां पर आपको बता दूं, सवाल जो पूछेगा एग्जामिनर, जो मैक्सिमम लिमिट है वो है आपकी कहां तक की, ब्लॉक रेस्ट वाली। कोई जरूरी नहीं है, ऐसा भी पूछ सकता है, लेकिन मैं देखो हमारा जो तजुर्बा है वो यही कहता है कि भाई NEET का लेवल भी उनको ध्यान में रखना है, एनटीए वालों को भी, तो उस बेसिस पर होगा। तो चलो इस सवाल को हम आगे लेकर के चलते हैं और आप एक एक चीज बताओ। तो देखो इस सवाल के पहले स्टेप के हिसाब से देखो इधर लग रहा है 25 न्यूटन का और इधर लग रहा है 15 न्यूटन का, so it implies F net जो लग रहा है वो इधर लग रहा है 10 न्यूटन का। सही बात है क्या? देखो इधर में 15 न्यूटन, इधर में 25 न्यूटन, एक्सटर्नल फोर्स तो यही है। तो मैंने क्या बोला, देखो इधर में पच-, इधर में 25, इधर में 15, हालांकि मुझे 15 को उधर, चलो मैं इधर लिख देता हूं, आ, इधर लग रहा है 15 न्यूटन का एंड इधर लग रहा है 25 न्यूटन का, तो एफ नेट बराबर 10 न्यूटन लग रहा है इस साइड में। अब क्या निकालना है दूसरा स्टेप, मैंने बोला find the maximum value of friction और नेट फ्रिक्शन यहां पर। तो यहां पर आप देखेंगे तो जैसे दूसरे स्टेप के लिए जब मैं जा रहा हूं तो आप क्या पाओगे कि देखो ये है 2 केजी का ब्लॉक, तो 2 केजी पर इधर में 20, इधर में नॉर्मल रिएक्शन, तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू जो यहां लगेगी वो आएगी म्यू एस टाइम्स एन, तो 0.5 इंटू 20, तो 5 मतलब 10 न्यूटन लग गया फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू यहां पर। और दूसरा ब्लॉक है 5 केजी वाला, सही लिखा है क्या, मैंने एक बार चेक कर लेता हूं भाई, नहीं तो क्या होता है इधर से इधर में आते समय पता लग गया गुड़, गुड़, तो यहां आएगा 50 न्यूटन का, यहां नॉर्मल रिएक्शन, तो यहां की जो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू होगी वो आएगा म्यू एस एन, तो 0.4 इंटू पचास, पांच चौका बीस, तो 20 न्यूटन यहां लग रहा होगा, ठीक है। सो अब आपको क्या निकालना है, नेट फ्रिक्शन, तो एफ नेट फ्रिक्शन के लिए एफ स्मॉल है, ठीक है, यहां कैपिटल ध्यान रखना, कितना आएगा 10 प्लस का 20, तो नेट फ्रिक्शन जो लगेगा वो लगेगा 30 न्यूटन। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, अगला स्टेप कंपेयर एक्सटर्नल फोर्स और फ्रिक्शन फोर्स। तीसरा स्टेप क्या है, कंपेयर करना है, क्या करना है, कंपेयर करना है किसको, एक्सटर्नल फोर्स और फ्रिक्शन की फोर्स को। तो हम यहां पर देख पा रहे हैं कि फ्रिक्शन जो है वो ग्रेटर देन एफ एक्सटर्नल है, इसका मतलब सिस्टम कहां पर है, सिस्टम है रेस्ट पर। सिस्टम कहां पर है, रेस्ट पर है। इसका मतलब एक्सेलरेशन ऑफ द सिस्टम क्या है, जीरो है, मतलब system will not move, system will not move, system आपका नहीं चलेगा, ठीक है। फिर क्या लिखा है स्टेप में, देखो ये तीन चार स्टेप हो गए, या तो ब्लॉक रेस्ट पे होगा या मोशन में होगा। ब्लॉक मतलब सिस्टम, ब्लॉक मतलब सॉरी ब्लॉक की जगह आपको सिस्टम लिखना चाहिए यहां पे। सिस्टम जो है, सिस्टम जो है वो या तो रेस्ट पे रहेगा या फिर मोशन में रहेगा। तो हमने इस सवाल में क्या किया है, रेस्ट। मोस्टली यदि सवाल पूछेगा तो वो आपसे रेस्ट वाला पूछेगा। अब इसके बाद का जो स्टेप है वो कहता है apply limiting friction on one block and remaining will be tension, solve further drawing FBD। इसका मतलब समझते हैं। इसका मतलब ये है कि भाई देखो, अब मैं डायग्राम को थोड़ा सा छोटा बना रहा हूं, ये यहां पर बना दिया मैंने, ये रहा आपका दो केजी का और ये ठहरा आपका यहां पर पांच केजी का, ठीक है। यहां आपका पंद्रह न्यूटन लग रहा था, उनको बना दो भाई, उनके बिना काम नहीं चलेगा। और यहां पर पच्चीस न्यूटन लग रहा था। मैं यहां पर क्या बोला गया है, apply the limiting friction on one block, apply the limiting friction on one block. तो एक ब्लॉक पे लगा दो। तो जैसे मान के चलो देखो, या तो मैं उधर से शुरू कर सकता हूं या इधर से शुरू कर सकता हूं, ये मेरे मन की बात है और सवाल आंसर दोनों से भी आएगा। तो माना कि मैंने इस ब्लॉक पे लगा दिया, किस पे, पांच केजी वाले पे। तो भैया पांच केजी वाले का फ्रिक्शन कितना है, बीस। तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि पांच केजी वाले का फ्रिक्शन जब बीस है तो यहां पूरा का पूरा फ्रिक्शन बीस न्यूटन लग जाएगा, बराबर है। फ्रिक्शन मैक्सिमम बीस लग सकता है। और ये सिस्टम को रेस्ट पर रखना है, इस सिस्टम को रेस्ट पर रखने के लिए फॉर रेस्ट इस पे कुछ टेंशन आएगी, तो टेंशन प्लस का ट्वेंटी बराबर ट्वेंटी फाइव होना चाहिए। तो टेंशन कितनी लग गई, पांच न्यूटन लग गई। क्लियर है, क्योंकि ब्लॉक को चलाना ही नहीं है, ब्लॉक को चलने नहीं देना है। ये बात क्लियर हो गई। तो इसका मतलब इसके हिसाब से टेंशन पांच न्यूटन आ रही है, लेकिन रुको अभी पूरा सॉल्व करके देखना है क्या ये वैल्यू जो मैं ले रहा हूं वो सही आ रही है कि नहीं आ रही है। तो अब आगे आ जाओ, तो जब मैं आगे आऊंगा तो देखो इस पर यहां पर टेंशन कितनी है, पांच न्यूटन, क्योंकि यदि टेंशन अलग अलग होगी तो टूट जाएगी। तो अब यदि मैं टू केजी वाले को थोड़ा सा देखूं तो भैया टू केजी वाले पर इधर में टेंशन लग रही है पांच न्यूटन और इधर में एक्सटर्नल है कितना है इसका पंद्रह न्यूटन। तो इसके पश्चात यहां जो फ्रिक्शन होना चाहिए, तो फ्रिक्शन रिक्वायर्ड होना चाहिए पंद्रह माइनस का पांच, पांच बराबर दस न्यूटन। क्या ये अवेलेबल है? तो आप कहोगे यस अवेलेबल है। है कि नहीं है पहले चेक कर लो। यदि ये दस न्यूटन तक अवेलेबल है तो इसका मतलब सब सही है, और सब सही है तो आपके आंसर क्या आएंगे, acceleration of the system zero, tension in the string पांच newton, friction at two KG बराबर दस newton and friction acting at five KG कितना लग रहा है यहां पर, ट्वेंटी न्यूटन। ठीक है, ये सवाल चार सवाल है इसमें। ठीक है, अब एग्जामिनर आपसे जो सवाल पूछेगा वो सिर्फ पूछेगा एक्सेलरेशन या टेंशन, ये मैंने दो एक्स्ट्रा बता दिए। अब सोचो कोई जरूरी तो नहीं ना कि अब जैसे मैंने इधर से किया है आप इधर से भी कर सकते थे इस सवाल को, अब इसको इधर से भी करके दिखा देता हूं।
ये है आपका दो केजी का, ये टेंशन लगा दी, और ये यहां पर पांच केजी वाला, ये यहां पर पच्चीस न्यूटन और ये यहां पर पंद्रह फिफ्टीन न्यूटन, ठीक है। मैंने क्या बोला, वही पहले मैं मान लेता हूं इस पे फ्रिक्शन पूरा लगा दो, तो भैया देखो ये इधर खींच रहा है तो इस पे फ्रिक्शन इधर लगेगी और कितनी लग सकती है, दस न्यूटन मैक्सिमम, तो यहां पर टेंशन आएगी। तो भैया देखो पंद्रह बराबर दस प्लस का टी, तो टेंशन कितनी लग सकती है, पांच न्यूटन। जो यहां से लगाई है, जो यहां से पांच आपने मानी है, उसको यहां पे ट्रांसफर कर दो, तो यहां पर पांच न्यूटन टेंशन आएगी। तो यहां पर फ्रिक्शन कितना रिक्वायर्ड है, तो भैया पच्चीस माइनस का पांच मतलब बीस न्यूटन रिक्वायर्ड है, और अवेलेबल कितनी है, तो अवेलेबल भी बीस न्यूटन है, मतलब सवाल सही है। यदि ये रिक्वायर्ड वाली वैल्यू अवेलेबल से ज्यादा चली जाती मतलब गलत कर रहे हो, दूसरी डायरेक्शन से सॉल्व करना होता है, फिर दूसरी डायरेक्शन से इसको सॉल्व करना होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे, अब जैसे मेरे पास में ये पंद्रह न्यूटन दे रखा है ना, अब एक एग्जाम्पल और करा देता हूं, एक या दो करा देता हूं। सेम सवाल ले रहे हैं हम लोग, दो केजी। सवाल को ध्यान से सुनना। अब मैंने चीजें आपको बता दी हैं, पांच केजी, ये आपका पच्चीस न्यूटन का फोर्स है, मैं इधर ले रहा हूं दस न्यूटन का फोर्स, ठीक है, दस न्यूटन का ले रहा हूं, ध्यान रखना भाई, है ना। कहानी वही है, देखो क्या एफ एक्सटर्नल कितना आएगा, पच्चीस माइनस दस पंद्रह न्यूटन, और फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी अवेलेबल आ रही है, तीस न्यूटन। फ्रिक्शन है टू केजी मैक्सिमम, कितना आ रहा था बीस और जीरो पॉइंट फाइव, म्यू जीरो पॉइंट फाइव है, यहां का ध्यान रखना, यहां का म्यू कितना है जीरो पॉइंट फाइव और यहां का म्यू कितना लिया है हमने जीरो पॉइंट फोर। तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है टू केजी कितना है दस न्यूटन, और फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू एट पांच केजी कितना है पच्चा पांच का बीस, बीस न्यूटन। देखो ये डेटा वो है जो हम पहले ही कैलकुलेट कर चुके हैं, इसमें बस एफ एक्सटर्नल पंद्रह मैंने नया निकाला है, क्लियर, ये मैं निकाल चुका हूं, इसलिए बाहर इसलिए मैंने पूरा डेटा सेम रखा है, बस एक वैल्यू बदली है। अब आपने क्या करना है, कहीं से भी स्टार्ट कर लो। जैसे मैंने माना कि भैया यहां का फ्रिक्शन पूरा अवेलेबल, अच्छा दस पे जीरो आ रही है क्या टेंशन, एक सेकंड बेटा, एक काम करो इसको बारह न्यूटन ले लो। क्यों बारह ले रहा हूं आपको समझ में आया, क्योंकि दस पे क्या हो रहा है जीरो आ जा रहा है, टेंशन जीरो आ रही है तो जीरो तो नहीं रखेंगे हम उसमें, आ सकती है लेकिन आपको समझाने में फिर आसानी होनी चाहिए मेरे को, इसलिए। तो भैया मैंने माना यहां पे, यहां से कर रहा हूं, माना कि यहां का पूरा फ्रिक्शन लग गया तो यहां पे दस लग जाएगा, यहां दस लग जाएगा तो यहां पर टेंशन कितनी आएगी, तो आप टेंशन निकालोगे बारह माइनस दस बराबर दो न्यूटन।
यदि यहां पर टेंशन 10 लग चुकी है तो भाई सॉरी, तो टेंशन 2 न्यूटन लग चुकी है, तो यहां पर टेंशन बराबर 2 न्यूटन लग चुकी है, तो यहां पर फ्रिक्शन कितना रिक्वायर्ड है, तो एफ रिक्वायर्ड आएगा 25 माइनस का 2 बराबर 23 न्यूटन, ये रिक्वायर्ड है। और फ्रिक्शन अवेलेबल कितना है यहां पर, 20 न्यूटन है। रिक्वायर्ड 23 है, अवेलेबल 20 है, इसका मतलब ये गलत है। एक्सेलरेशन जीरो है, ये आपको पहले से पता है, क्यों? फ्रिक्शन एक्सटर्नल जीरो है तो एक्सेलरेशन जीरो, ये पता है, तो सिस्टम तो रेस्ट पे होना चाहिए था, ये पहली बात हो गई। मतलब मैं इधर से सवाल को कर रहा हूं तो सवाल गलत हो जा रहा है, चलो कोई बात नहीं, तो मैं इधर से लगाना चालू कर देता हूं। देखो अब इधर से सॉल्व करा रहा हूं सेम सवाल को, सवाल को ध्यान से देखना। ये 2 केजी, आधे लोगों का दिमाग खराब हो गया होगा, सर ये इधर से क्या, कभी इधर से चला रहे हैं, कभी इधर से चला रहे हैं। 25 न्यूटन, एक बार में मन से पूरी वैल्यू भी नहीं ले रहे, 12 न्यूटन, ठीक है। चलो तो अब मैंने क्या बोला, इधर से गलत हो रहा है, इधर से फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू को लगवा दो, तो आपने इधर से लगा दिया तो कितना लगेगा, 20 न्यूटन। इधर से कितना लगेगा, 20 न्यूटन, ठीक है। तो यहां से टेंशन कितनी आएगी, यहां से टेंशन कितनी आएगी, तो यहां से टेंशन आएगी भाई 25 माइनस का 20 बराबर 5 न्यूटन, बराबर। तो टेंशन कितनी आ गई, 5 न्यूटन। अब यहां पर आके आप टेंशन तो 5 न्यूटन लगा दोगे, लेकिन यहां पर आप क्या करोगे, यहां पर फ्रिक्शन रिक्वायर्ड कितना आएगा, 12 माइनस 5 मतलब 7 न्यूटन, और अवेलेबल कितना है, 10 न्यूटन। 10 न्यूटन अवेलेबल है, 7 चाहिए तो काम हो गया। मतलब इस सवाल के अनुसार आंसर आएंगे, एक्सेलरेशन 0 है, टेंशन आपका 5 न्यूटन है, फ्रिक्शन है 2 केजी ब्लॉक, अब कितना है, रिक्वायर्ड 7 है तो 7 ही लगेगा, और फ्रिक्शन एट 5 केजी कितना है, 20 न्यूटन, ठीक है। ये इस सवाल का आंसर हो गया। अब एक और सवाल करवा देता हूं, इसी पे चेंज करा रहा हूं ताकि आपका ये ब्लॉक और स्ट्रिंग का सिस्टम खत्म हो जाए। फिर से एक बार समझा देता हूं सवाल को। देखो कुछ नहीं करना है, सबसे पहले आपको नेट एक्सटर्नल फोर्स निकालना है, नेट फ्रिक्शन निकालना है। नेट फ्रिक्शन में फ्रिक्शन हमेशा जुड़ेगा, फ्रिक्शन हमेशा जुड़ेगा, क्यों? क्योंकि friction is a self adjusting in nature. भैया फ्रिक्शन अपने आप को एडजस्ट कर लेता है, तो उसको जिधर लगना है उधर लग जाएगा, लेकिन वो रोक के रखेगा। तो हमेशा एक्सटर्नल फोर्स से आपका जो एक्सेलरेशन सिस्टम में आएगा ही तब जब आपका एक्सटर्नल फोर्स बहुत बड़ा हो कंपेयर टू फ्रिक्शन, क्योंकि फ्रिक्शन तो जुड़ने भी तो है, है ना। ओके, तो ये कहानी यहां तक आ गई है। और इसके बाद आपको क्या करना है, दोनों को कंपेयर करो। कंपेयर करने से यदि आपका एफ एस जो है आ, देखो यहां नहीं लिखता हूं, रेस्ट वाले पे लिख देता हूं। रेस्ट में कब होगा? जब F S greater than F external से हो जाए, और मोशन में कब होगा? जब F S less than F external आए। क्लियर? तो रेस्ट वाले ही सवाल बनते हैं ज्यादातर, मोशन वाले भी दे सकते हैं। मोशन वाले में तो फिर कुछ बचता ही नहीं है, फिर तो क्या सिंपल एफबीडी बना के एक्सेलरेशन आ जाएगा, तो फिर उस पर आप एक्सेलरेशन डाल सकते हो। और उस समय जब आप एक्सेलरेशन लगा रहे होगे तो फ्रिक्शन पूरी अपनी पूरी मैक्सिमम वैल्यू से लग चुका होगा, इसलिए वहां पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलो अब इसी सवाल में एक सवाल और एक्स्ट्रा करा देता हूं। सवाल बिल्कुल वही है। क्या सवाल है? ये है आपका दो केजी का ब्लॉक, म्यू बराबर जीरो पॉइंट फाइव, यहां पर पांच केजी का ब्लॉक, यहां पच्चीस न्यूटन का फोर्स, यहां पर बारह ले चुका हूं तो अट्ठारह न्यूटन ले लेता हूं, यहां म्यू बराबर जीरो पॉइंट फोर फोर है। अब एक चीजें बताओ क्या क्या यहां पे पता है, तो देखो आपको नेट एफ एक्सटर्नल पता है पच्चीस माइनस अट्ठारह मतलब सात न्यूटन है ना। फिर आपको फ्रिक्शन मैक्सिमम एट टू केजी कितना है, दस newton. Friction maximum at five KG कितना है, बीस न्यूटन। तो नेट फ्रिक्शन कितना है, तीस न्यूटन। फ्रिक्शन एफ नेट जो है वो बड़ा है एफ एक्सटर्नल से, तो एक्सेलरेशन क्या आएगा, जीरो। ये चीजें आपकी पहले ही हो गई। अब चूंकि एक्सेलरेशन जीरो है तो सिस्टम रेस्ट पर है, सिस्टम रेस्ट पर है तो आपको एक बार लिमिटिंग फ्रिक्शन लगाना है। आप या तो इधर से लगाओ या इधर से लगाओ, दोनों तरह से मैं करके बता देता हूं। मैं इसमें लाइन मार दूं बीच में एक, चलो तो लाइन मारने के पश्चात देखो यहां पे क्या बच गया, इसको थोड़ा सा छोटा फिर से बनाना पड़ेगा मेरे को। ये दो केजी और बेटा ये फाइव केजी, ठीक है, ध्यान से देखना, इधर में अट्ठारह न्यूटन और इधर में कितना है पच्चीस न्यूटन, ठीक है। अब जैसे मान के चलो मैंने बोला यहां पूरा फ्रिक्शन आपका लग जाए, यहां की जगह मैं इधर से लगा के दिखाता हूं। मान लो यहां पे पूरा फ्रिक्शन आपने लगा दिया, तो भैया फ्रिक्शन मैक्सिमम लगेगा कितना, 10 न्यूटन। तो यहां स्ट्रिंग में क्या आएगी? टेंशन। बोलो टेंशन कितनी आएगी? तो 18 माइनस 10 8 न्यूटन बराबर 18 माइनस 10 8 न्यूटन। तो यहां पे अब टेंशन लग चुकी है 8 न्यूटन की, तो यहां फ्रिक्शन रिक्वायर्ड कितना है? तो यह आएगा 25 माइनस का 8 मतलब 17 न्यूटन, और अवेलेबल कितना है फ्रिक्शन? 20 न्यूटन, मतलब सही है। अब चूंकि सही है तो एक्सेलरेशन जीरो आपको पहले ही पता है। फ्रिक्शन एट 2 केजी कितना लगेगा? 10 न्यूटन। फ्रिक्शन एट 5 केजी कितना लगेगा? 17 न्यूटन, जो रिक्वायर्ड है वही आंसर आएगा। और टेंशन कितना आएगा आंसर? 8 न्यूटन। ठीक ठीक, खत्म खत्म सवाल भाई, खत्म। लेकिन यदि आपने बोला होता इधर से लगा लूं, तो इधर से लगाते तो आपने बोला फ्रिक्शन कितना लगा दिया? 20 न्यूटन, तो टेंशन कितनी आती? तो टेंशन आती यहां पर 25 माइनस का 20 बराबर 5 न्यूटन। देखो ये सवालों का पैटर्न ऐसा ही होता है, इनको ऐसे ही करना पड़ता है। तो यहां पर भी टेंशन आ जाएगी। तो इस वाले में एफ रिक्वायर्ड कितना है? तो देखो 18 माइनस 5 मतलब 13 न्यूटन रिक्वायर्ड, और एफ अवेलेबल कितना है भाई? 10 न्यूटन, मतलब गलत हो गया। तो इससे गलत हो रहा है तो उल्टा हो, क्योंकि हमने बाकी तो सही कर रखा है भाई। एफ नेट ग्रेटर देन है फ्रिक्शन की मैक्सिमम, फ्रिक्शन जो है नेट फ्रिक्शन बड़ा है एक्सटर्नल फोर्स तो एक्सेलरेशन जीरो है, तो सिस्टम तो चलने वाला है ही नहीं, सिस्टम तो चलने वाला है ही नहीं, तो इसलिए ऐसा कभी हो ही नहीं सकता है। यस और नो। तो 10 न्यूटन, 17 न्यूटन, 8 न्यूटन, जो भी वैल्यूज आ रही हैं उनको आपको बस यहां पे संभाल के रखना है और इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात? यस और नो। यदि ये वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बाकी चीजें भी आराम से धीरे धीरे से समझ में आने लगेंगी। अब देखो फ्रिक्शन को हम इंक्लूड कर सकते हैं इंक्लाइन प्लेन पर और आ, क्या बोलते हैं इसको, इंक्लाइन प्लेन पर, जिसमें हम लोग पुली ब्लॉक सिस्टम भी लगा सकते हैं। तो एक तो वो चीजें हैं, चलो उसका भी एक आधा सवाल मैं आपको बता देता हूं। देखो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो सवालों से ही ज्यादा क्लियर होती हैं।
मैंने सिंगल पुली ब्लॉक सिस्टम लिया है, इंक्लाइन वाला नहीं लिया अभी, थोड़ा सा आसान वाला रखा है। यहां पर 10 केजी का ब्लॉक है, यहां पर म्यू बराबर मैं मान लेता हूं कितना है, 0.5 है, और यहां पर है 1 केजी। अब आपको बताना है क्या होगा, टेंशन और एक्सेलरेशन बताने होते हैं ज्यादातर सवालों में, ठीक है। तो क्या होगा जरा बताइए, सोचिए। तो देखो क्या होगा, यहां आपका लगेगा 10, यहां आएगी टेंशन, यहां आपका लगेगा 10, यहां आएगी नॉर्मल रिएक्शन। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है यहां पर 10, मतलब ये 100 आएगा तो 50 न्यूटन बराबर। अब देखो इधर में 50 न्यूटन है, इधर में 10 न्यूटन है, तो इधर में बड़ा फोर्स है तो इधर में एक्सेलरेशन आ जाएगा, है ना। गलत है, ये रेस्ट पे रखा है, रखा है भाई। फ्रिक्शन तो सेल्फ एडजस्टिंग होता है नेचर में, फ्रिक्शन क्या होता है, सेल्फ एडजस्टिंग होता है नेचर में। तो इसका मतलब इससे आपको पता लग गया सिस्टम कहां पर है, system at rest, system at rest, ठीक है, सिस्टम एट रेस्ट हो गया। तो इसका मतलब टेंशन कितना आएगा सवाल में, 10 न्यूटन, खत्म। अब इसी सवाल को मैं थोड़ा सा बदल देता हूं, सेम टाइप ऑफ सवाल है, थोड़ा सा मैं इसको बदल देता हूं। ये है यहां पर 10 केजी और यहां पर हम ले लेते हैं 8 केजी, ठीक है, ठीक है, और वही म्यू बराबर 0.5, ठीक है। चलो अब बताओ क्या होगा। तो देखो यहां आपका 80 न्यूटन लगेगा वेट, यहां फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू लगेगी कितनी, ये लगेगी 100, मतलब 50 न्यूटन। यस और नो। अब आपको क्लियर हो गया है 50 न्यूटन फ्रिक्शन मैक्सिमम लग सकता है, लेकिन यहां पे 80 न्यूटन का पुलिंग फोर्स है। तो ये सिस्टम क्या करेगा, चलने लगेगा, और किधर चलेगा, इधर। तो इधर में आएगा एक्सेलरेशन, इधर में क्या आएगी, टेंशन। तो जो टेंशन यहां से जाएगी वही टेंशन यहां आएगी और ये यहां पर एक्सेलरेशन आएगा। दो ब्लॉक का एफबीडी बनाओ, सॉल्व कर लो, दो ब्लॉक का एफबीडी बनाओ और सॉल्व कर लो। जैसे 8 केजी वाले के लिए आप बनाओगे इधर में 80, इधर में टेंशन टी और इधर में एक्सेलरेशन, इक्वेशन आएगी 80 माइनस का टी बराबर 8a। क्लियर। 10 केजी वाले के लिए क्या बनाओगे, तो देखो ये ठहरा 10 केजी वाला, ठीक है, इस पर इधर में लगेगी टेंशन, इधर में आएगा acceleration, and don't forget to put the friction. Friction अपनी मैक्सिमम वैल्यू को अचीव कर चुका होगा 50 न्यूटन। इक्वेशन क्या आएगी, t माइनस का 50 बराबर 10a। इन दोनों इक्वेशंस को क्या करना है, सॉल्व। T से t कट जाएगा तो यह आएगा 30 बराबर 18a, a बराबर आएगा 30 बटे 18, मतलब तिछिंग 18 10।
तीन तीन टिचिंग अट्ठारह, मतलब एक्सेलरेशन आएगा कितना, दो पंजे दस और दो तिया छह, ये एक्सेलरेशन आ गया। और इस ई एक्सेलरेशन से आप टेंशन यहां पर कैलकुलेट कर सकते हैं just by putting the value, just by putting the value, yes और नो। कर सकते हैं क्या? बिल्कुल आप कर सकते हैं। सवालों को थोड़ा सा ध्यान देंगे तो सवाल आराम से सॉल्व हो जाएंगे। अब देखो ये तो मैंने सिंपल सवाल लिया, इसमें थोड़ा सा और वैरायटी बढ़ जाती है और वो आती है कौन सी, इंक्लाइन प्लेन वाली, जो ऑलरेडी हम कर चुके हैं वैसा ही टाइप का वैरायटी है कि यहां पर आपके पास में मान लेते हैं 37 डिग्री का एक इंक्लाइन प्लेन है और यहां पर आपके पास में एक ब्लॉक यहां लगा है, एक ब्लॉक यहां लगा है, ठीक है। अब सवाल में यहां म्यू बराबर 0.5 दे देता हूं मैं, म्यू बराबर 0.5 दे देता हूं मैं। अब कोई दो ब्लॉक लेने हैं और कुछ नहीं करना है, ठीक है। सवाल में एक्सेलरेशन वगैरह यहां पर पूछा जा सकता है। जैसे मान लो यहां है 10 केजी, यहां है 20 केजी, बताओ भाई सिस्टम में टेंशन और एक्सेलरेशन कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। कैसे करना है, तो आपने लगाया यहां पर 200, यहां लगेगी टेंशन। यहां यदि मैं देखता हूं तो देखो यहां आएगा 100 न्यूटन, यहां आएगा 100 कॉस 37, मतलब 100 इंटू चार बटे पांच, तो 80 न्यूटन इधर आएगा, तो ये आएगा नॉर्मल रिएक्शन। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू बताओ कितना आएगी, देखते चलो, सिंपल वही चल रहा है, आप इसको वापस जाके फिर से देखना। सवाल जो पहले मैंने सवाल बनाया उसको दोबारा बना सकते हैं आप, एक्चुअली मैंने वो करना ही चाहिए था, अब ठीक है चलो। तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू आएगी म्यू टाइम एन, मतलब 0.5 इंटू अस्सी, क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन यही लगे और तो कुछ है नहीं यहाँ पे, तो 40 न्यूटन आ गई फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू, बराबर। ये 200 है वो 40 है, मतलब सिस्टम इधर में मूव करेगा तो इधर में एक्सेलरेशन ए आएगा, इधर में एक्सेलरेशन ए आएगा, ठीक है। अब आप एफबीडी बना के सॉल्व करोगे तो इसके लिए तो सिंपल है, 200 माइनस का टी बराबर 20 ए। लेकिन जब आप इसका एफबीडी बनाने जाओगे इस वाले का, तो जरा ध्यान से देखना क्या होगा। मैं यहां पर बना रहा हूं, इसका एफबीडी बनाने की कोशिश करता हूं। ये 10 केजी, ठीक है। अब एक फोर्स आपका ये भी तो लग रहा होगा यहां पे, हंड्रेड साइन थर्टी सेवन बराबर है। अब आपको इतना पता लग रहा है यदि ब्लॉक चलेगा तो इस डायरेक्शन में चलेगा, तो आप ये कह सकते हो हंड्रेड साइन थर्टी सेवन मतलब यहां पर एक फोर्स लग रहा है साठ न्यूटन का, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू लगेगी चालीस न्यूटन, इधर में लगेगा टेंशन और इधर में आएगा एक्सेलरेशन, बराबर है। इक्वेशन को इसी प्रकार से लिख दीजिए तो क्या लगेगा, टी माइनस साठ प्लस का चालीस बराबर टेन ए। यहां से आप सॉल्व कर लीजिए तो यह आएगा टी माइनस का हंड्रेड बराबर दस ए। आप दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दीजिए तो टी से टी कटेगा, हंड्रेड बराबर आएगा थर्टी ए, सो ए बराबर आ जाएगा दस बटा तीन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्लियर है? यस और नो? और सवाल का लेवल इसमें क्या पूछा जा सकता है, फाइंड, यहां से किसी एक ब्लॉक को अननोन दे देगा और बोलेगा find the value of m for the, uh, such that system is at rest. कर सकते हैं क्या? मैं करवा देता हूं। एक्सेलरेशन की वैल्यू कहीं पे पुट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा टेंशन का। एक और सवाल इसी वैरायटी का मैं करवा रहा हूं, आपको ध्यान रखना एग्जाम्पल में। ये है थर्टी सेवन डिग्री का एंगल, यहां पर है आपका एक ब्लॉक, यहां आपकी पुली सिस्टम और यहां है आपका एक ब्लॉक। म्यू बराबर दिया गया है, मैं इसको ऐसे क्यों किया ताकि मेरे को पता रहेगा, और म्यू बराबर है जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। अब यहां पर हम क्या कर लेते हैं, मान लेते हैं ये वही बीस केजी वाला है या फिर ये दस केजी वाला है और ये एम है। सवाल यही है, find m so that system is at rest. अब देखो बस पहले लेक्चर में और आज के लेक्चर में क्या डिफरेंस है, बस ये डिफरेंस है, यहां पर म्यू बढ़ गया, ठीक है। तो यहां पर है आपका टेन केजी और यहां है आपका एम। तो अब देखो सिस्टम रेस्ट पर है, मतलब ये चलेगा नहीं, यहां तो एमजी लगेगा ही लगेगा और यहां टेंशन टी लगेगी, तो टेंशन की मैक्सिमम वैल्यू आएगी एमजी। ये तो क्लियर हो गया। अब यहां पर जब आप फोर्सेस लगाओगे तो ये आएगा हंड्रेड का, ये आएगा हंड्रेड कॉस थर्टी सेवन, क्योंकि ये वाला एंगल थर्टी सेवन आएगा, और ये वाला आएगा हंड्रेड साइन थर्टी सेवन, मतलब ये आएगा साठ न्यूटन और ये आएगा कितना अस्सी न्यूटन। यहां से आपकी नॉर्मल रिएक्शन लगेगी और फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी भाई, mu times R normal reaction. देखो नॉर्मल रिएक्शन को कभी मैं आर लिखता हूं या एन लिखता हूं, उससे घबराना नहीं है। तो कितना आएगा जीरो पॉइंट फाइव इंटू अस्सी, तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू चालीस न्यूटन आ गई। अब आपको मालूम है।
इस सिस्टम में जाकर के देखोगे तो इधर में लगेगी एक टेंशन। अब फ्रिक्शन देखो इधर से और इधर से, ये दोनों साइड से पॉसिबल है, लेकिन आप देख पाते हो जनरली हम लोग इस साइड में लेके चलते हैं तो फ्रिक्शन m की वैल्यू आपको बतानी है, तो मतलब ये इधर ही इसको चला रहा है, बराबर है, ये इधर ही इसको चला रहा है ताकि इसको रेस्ट पे लाया जा सके। तो भाई देखो इधर से यदि मैं लगाता हूं तो आएगा T बराबर 60 प्लस का 40, तो T बराबर 100 और 100 बराबर mg कर दोगे तो m बराबर आ जाएगा कितना, 10 केजी, तो 10 केजी पे रहेगा तो ये रेस्ट पे रहेगा, मतलब इधर नहीं चलेगा, इधर नहीं चलेगा। इधर चल सकता है क्या? इधर चल सकता है भाई, उस केस में फिर आपको अलग वैल्यू लेनी पड़ेगी, तो वो डिपेंड करता है। तो अब ये कई बार ऐसे ऐसे सवालों में वो मोस्टली क्या करता है, इधर का मास दे देता है, उधर का पूछता है। हालांकि मैंने उल्टा दिया है, लेकिन ये इधर चलने से रोकेगा, इधर चलने से रोकेगा, इधर नहीं चलने देगा। इधर अभी ये चल सकता है, इधर अभी ये चल सकता है क्योंकि फ्रिक्शन को फिजिक्स आती है, वो अपने आप को एडजस्ट कर लेता भाई। 40 इधर लग के रोक रहा था ना, 40 भाई बोलेगा तो इधर क्यों लगू, मैं इधर लग जाऊं, क्या दिक्कत है, इधर चलने से रोकने के लिए। तो 60 बराबर टी प्लस 40, तो टी 20 आ जाएगा, तो 2 केजी आ जाएगा। तो इधर चलने से रोकना है तो 2 केजी का ब्लॉक होना चाहिए इधर, और इधर चलने से रोकना है तो इधर में 10 केजी का ब्लॉक आना चाहिए। तो ये अलग अलग वैल्यू है। तो मैं बोलूंगा आपको कि इसके बजाय आप इस सवाल में यहां पर m ले लें और यहां पर m बराबर कुछ 10 केजी वगैरह टाइप में ले लें और इसके हिसाब से सॉल्व करें, वो ज्यादा बेटर तरीका है आपको सवालों के समझने के लिए। आप चाहिए तो मैं करके दिखा सकता हूं 10-10 केजी लेकर के क्या होगा, आप देखिए, खुद से एनालिसिस कीजिए। जैसे मान लो यहां से आपके पास में 37 डिग्री है, ये आपका m मास सॉरी 10 केजी का ब्लॉक है और ये यहां पर फिर से 10 केजी का ब्लॉक है और यहां पर म्यू बराबर वही 0.5 है, ठीक है। सो अब देखो फिर से यहां पर अब क्या हो रहा है, ये यहां पर 100 आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। तो ये चलता हुआ नजर आएगा अब आपको, टेंशन, ये टेंशन, ये यहां पर 100, ये यहां पर 60, फ्रिक्शन मैक्सिमम कितना आएगा, म्यू टाइम्स आर 40 न्यूटन, यस और नो। अब मैं मानता हूं कि इधर एक्सेलरेशन लग रहा है ए, तो क्या होगा, ये आपका 100 कॉस 37 वाला लग रहा है, 80 न्यूटन वाला, ठीक है। तो फ्रिक्शन मैक्सिमम 40 ही आएगा। तो अब आप देखो इसके हिसाब से देखो तो आप लगाओगे 100 माइनस का टी बराबर 10a, और इधर से लगाओगे तो कितना आएगा, अब फ्रिक्शन इधर लग जाएगा कितना 40, तो इधर में आएगा 60 और 40 100, तो इधर से कितना लिखोगे, इधर में एक्सेलरेशन माना है तो यह आएगा टी माइनस का 100 बराबर 10a। तो देखो टी से टी कट गया, सब खत्म भाई, दोनों को जोड़ोगे तो कितना है, 100 से 100 कट जाएगा, टी से टी कट जाएगा, तो एक्सेलरेशन बराबर जीरो। यस और नो, क्लियर है? यस और नो। लेकिन अब इस सवाल के अंदर में देखिए, सोचो मैं मान लूं कि एक्सेलरेशन इधर है और ये टेंशन है और ये 100 है, तो ये पूरा कॉन्सेप्चुअल है। टेंशन टी अभी भी इधर आएगी, एक्सेलरेशन ए इधर आएगा, तो यहां आपका 60 न्यूटन आएगा और फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू 40 इधर आएगी। अब इक्वेशन देखो क्या बनेगी, टी माइनस हंड्रेड बराबर टेन ए, वहां हंड्रेड माइनस टी बराबर टेन ए बनी, यहां टी माइनस हंड्रेड। और अब एक्सेलरेशन इधर है तो बड़ा फोर्स इधर है, मतलब आप लिखोगे 60 माइनस 40 तो ये आएगा 20 माइनस का टी बराबर टेन ए। अब देखो इससे क्या आएगा, टेंशन से टेंशन कट जाएगी 100 और 20, 20 माइनस 100 मतलब माइनस का 80 बराबर कितना आ गया 20 ए। तो अब आपका एक्सेलरेशन उल्टा जा रहा है, क्लियर? मतलब एक्सेलरेशन आपने गलत डायरेक्शन में माना है, ये कहानी है इसकी। एक्सेलरेशन गलत माना है, एक्सेलरेशन नेगेटिव आ गया, तो ये कहानी है, इसको ध्यान रखना भाई, ये बड़ा कॉन्सेप्चुअल कॉन्सेप्ट है। अब क्या होता है, कई बार डेटा लेते हुए डेटा कैसा फंसता है उस पर निर्भर करता है चीजें। जैसे अब मैंने जो पिछला सवाल लिया उसमें से ऐसा डेटा फंस के आया, ठीक है, मैंने एम गलत जगह लिया तो उस गलत जगह से गलत अलग तरह का कॉन्सेप्ट तैयार आ गया, जबकि मुझे पूछना तो वहां पे वही चाहिए था, कौन सा, इधर का मास देना चाहिए तो इधर का एम पूछना चाहिए था, लेकिन मैंने इधर का दे दिया और इधर का पूछ लिया, तो यहां से एक नया सवाल यहां पर तैयार हो गया आपके लिए, इसको ध्यान देना। मैंने देखो जब इधर एक्सेलरेशन माना है, देखो इधर भी चल सकता है, इधर भी, इधर चलने में बुराई क्या है भाई, कोई बुराई थोड़ी है, कोई बुराई नहीं है, चल सकता है। तो हमने माना जब इधर माना एक्सेलरेशन तो 100 माइनस टी बराबर टेन ए, तो यहां पर जब इधर चल रहा है तो ये ब्लॉक इधर चलेगा तो टेंशन बढ़ा तो फ्रिक्शन इधर लगेगा, क्योंकि फ्रिक्शन को तो रोकना है भाई, तो 60 और 40 100, टी माइनस 100 टेन ए, तो एक्सेलरेशन जीरो हो गया। लेकिन जब मैं इधर एक्सेलरेशन मान लेता हूं कि इधर चल गया तो, तो भैया 60 इधर, फ्रिक्शन अब क्या करेगा, इधर एक्सेलरेशन है उसके तो अपोज करना है तो 40 इधर लगेगा, टेंशन इधर टी है ही है, तो 60 में से 40 गए तो इधर 20, 20 माइनस टी। तो यहां से आपका एक्सेलरेशन नेगेटिव आ गया, मतलब ये गलत है, ये गलत। क्लियर है, यस और नो? सही बात, श्योर। तो चलना नहीं है, सिस्टम रेस्ट पे ही रहेगा, श्योर। सो ये एक वैरायटी और मैंने यहां पर कवर करा दी। और आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास में क्या आता है, बस अभी लास्ट टॉपिक और जल्दी जल्दी फिनिश करते हैं ना। अभी हम लोगों को जो टॉपिक पढ़ना है वो है ब्लॉक ओवर ब्लॉक्स वाला प्रॉब्लम सिस्टम। तो हम हेडिंग डाल सकते हैं टू ब्लॉक सिस्टम, ठीक है, दो ब्लॉक से ज्यादा नहीं आएगा, टू ब्लॉक्स सिस्टम, ठीक है, टू ब्लॉक्स सिस्टम। अब ये मान लीजिए बस 15 मिनट या 20 मिनट और ज्यादा से ज्यादा, उससे ज्यादा समय नहीं लूंगा मैं आपका, चिंता ना करें, मैं समझ सकता हूं कि काफी समय हो गया है, ड्यूरेशन काफी लंबी हो गई है, लेकिन देखो क्या है, चीजों को मैं छोड़ भी नहीं सकता, है ना। तो टू ब्लॉक सिस्टम, अब टू ब्लॉक सिस्टम में जो आपको सवाल आते हैं वो दो तरह के सवाल आते हैं। जो पहली वैरायटी है वो कुछ ऐसे है कि हालांकि हम इसको और भी आगे तक लेके जा सकते हैं, लेकिन आपके लेवल पे यहीं तक मैक्सिमम मान के चलना। हमारे पास में यहां पर एक ब्लॉक है जिसका मास है M2, इसके ऊपर में एक और ब्लॉक रखा गया है, इसका मास है M1, और यहां पर आपको म्यू दिया गया है और ये सरफेस आपको स्मूथ दे रखी है, और इस वाले ब्लॉक पर एक फोर्स लगाया है F, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई, यस और नो? तो देखो वैसे यदि हम सवालों का लेवल की बात करें तो यहां पर ऐसा भी हो सकता है कि यहां पर भी म्यू दे दे, यहां पर भी म्यू दे दे, लेकिन जनरली अपने को उस लेवल तक नहीं जाना है। NEET के पर्सपेक्टिव से देखें तो that is the, ये सफिशिएंट लेवल है, इसमें भी अच्छे खासे सवाल बन सकते हैं। अब देखो ब्लॉक्स के मासेस वगैरह देगा, फोर्स देगा, म्यू देगा, ठीक है, दो ब्लॉक के मासेस, ये एक फोर्स देगा, वो एक म्यू देगा। तो सबसे पहला जो स्टेप आपको इसमें परफॉर्म करना है, सबसे पहला स्टेप आपको क्या करना है, पहला जो स्टेप है, मैं यहां लिखने के बजाय यहीं लिख देता हूं। सबसे पहला जो स्टेप है इस इन सवालों में, सवाल को आइडेंटिफाई कर लो, ऊपर M1 नीचे M2, ऊपर वाले पर फोर्स दिया है। पहला स्टेप आपको क्या करना है, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कैलकुलेट करनी है, जो कि आएगी म्यू एम वन जी। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू आपको यहां पर कैलकुलेट करनी है और वो कितनी आएगी, mu M one G. This is the maximum value of friction. अब यहां से आगे की कहानी बढ़ती है जो कि दो पार्ट्स में चलती है, मतलब दो कंडीशंस। ध्यान से सुनना, M1 दिया है, M2 दिया है, F दिया है और म्यू दिया है।
क्लियर? चलो क्लियर। आपको क्या करना है, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू। देखो फ्रिक्शन सिर्फ यहां प्रेजेंट है तो आप म्यू एम वन जी यहां पर कैलकुलेट करके निकालोगे, निकाल लिया बस। अब इसके बाद में दो चीजें होती हैं। एक पहला जो कंडीशन यहां पर निकल के आता है वो आता है कि यदि फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू ग्रेटर देन है एफ एक्सटर्नल, या मैं कहूं कि एफ एक्सटर्नल जो है वो छोटा है म्यू एम वन जी से, ये वाली सिचुएशन यहां पर निकल के आती है, तो हम कहेंगे both blocks will move, both blocks will move together, both blocks will move together, दोनों ब्लॉक एक साथ चलेंगे with common acceleration, with common acceleration a, with common acceleration a, और ये जो एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा F upon M one plus का एम टू। खत्म, ये इतना है बस। क्या बोला मैंने, सबसे पहले आपको म्यू एम वन जी की वैल्यू निकालनी है। मैंने एम वन को ऊपर माना है, बस सिंपल सी बात है। आप चाहें तो एम वन को नीचे एम टू को ऊपर मान सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको क्या करना है, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। यदि ये फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू, यदि ये फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू इस एक्सटर्नल फोर्स से जो आप अप्लाई कर रहे हो उससे बड़ी आ रही है, तो इसका मतलब क्या है कि ये फोर्स सफिशिएंट नहीं है इस ब्लॉक को चलाने के लिए। लेकिन अब क्या होगा कि जब ये सफिशिएंट नहीं है फिर भी अब यहां पर इन दोनों के बीच में जो फ्रिक्शन है that will oppose the relative motion, लेकिन ओवरऑल जो सिस्टम है वो एक स्मूथ सरफेस पे रखा है, तो दोनों ब्लॉक्स एक साथ चलने लगेंगे, और जब दोनों ब्लॉक एक साथ चलेंगे तो उनका जो एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा F upon M one plus का एम टू। बस इतना सा सिंपल सा लॉजिक यहां पर लगाना है। दूसरा जो कंडीशन यहां पर पॉसिबल है वो कंडीशन क्या पॉसिबल है दूसरी वाली, कि ऐसा हो सकता है कि एफ एक्सटर्नल जो है वो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से बड़ा आए, तो यहां पर both block will move, both blocks will move, will move with different acceleration, different different acceleration. ये यहां पर आपको ध्यान रखना है। अब यहां पर हम देखते हैं कि अलग-अलग एक्सेलरेशन से चलेंगे, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, draw FBD for each, draw FBD for each block and solve. तो भैया देखो आपने बना दिया M1 वाला जो कि ऊपर है, तो अब आप यहां पर कहोगे कि यहां लगा है आपका एफ एक्सटर्नल, फ्रिक्शन यहां लग जाएगा म्यू एम वन जी, और इस ब्लॉक का एक्सेलरेशन मैं मान लेता हूं ए वन। क्लियर? इस ब्लॉक का एक्सेलरेशन मैं कितना मान लेता हूं, ए वन। तो क्या हो जाएगा बताओ, तो भाई आप लगाओगे एफ नेट बराबर एम ए, तो एफ माइनस का म्यू एम वन जी बराबर आएगा एम वन ए वन।
तो आपका एक्सेलरेशन A1 जो आएगा वो आएगा F upon M one minus mu G. ये आपका फर्स्ट ब्लॉक का जो यहां पर हम लोगों ने बनाया है, इसका एक्सेलरेशन आएगा जो ऊपर वाला ब्लॉक है, लेकिन कब, जब आपका एक्सटर्नल फोर्स फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू जो आपने म्यू एम वन जी निकाली है इससे क्या है, बड़ी है, तो ये वाला यहां पर निकल के आएगा। दूसरे के लिए क्या करो, दूसरे का फिर से एफबीडी बना लो। तो अब देखो M2 वाला जो है ना वो रखा है स्मूथ सरफेस पे, तो यहां पर क्या होगा, जो ये फ्रिक्शन M1 को इधर लग रहा था वो इस M2 को इधर लगेगा और ये लगेगा म्यू एम वन जी इस डायरेक्शन में। बोलो यस और नो, तो आपने बोला बिल्कुल सही बात है। और यदि ये बात है तो M2 का जो एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा इधर में ही A2, तो मैं लगाऊंगा तो ये आएगा म्यू एम वन जी बराबर एम टू ए टू। सो यहां से आप देखिए आपके पास में A2 बराबर आएगा mu M one G upon M two, mu M one G upon M two. यहां पर आपको नीचे वाले ब्लॉक का, कहां गया, नीचे वाले ब्लॉक का एक्सेलरेशन मिलेगा। बताओ कितना आसान है ये, क्या ये आसान नहीं है? बिल्कुल 100% तथ्य यह है कि यह आसान है। अब इस पे हम लोग सवाल जो करेंगे वो न्यूमेरिकल वाले लेक्चर में मैं आपको इस पे सवाल करवाऊंगा, लेकिन तब तक आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। फिर से मैं एक बार बोल दूं, यदि आप चाहें तो देखो मैं यहां पर भी एग्जाम्पल करा सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ले लो, लो भाई यहां पर हमने ले लिया, ये है 10 केजी का एक ब्लॉक, यहां एक दे दिया 5 केजी का ब्लॉक, मैंने म्यू बराबर दे दिया 0.5, यहां पर बोल दिया सरफेस कैसी है, स्मूथ है। अब मैं यहां पर एक फोर्स दे रहा हूं F बराबर, मैंने दिया है, एक तो दिया है 30 न्यूटन का और एक दिया है F बराबर 60 न्यूटन का। ये F1 मान लो, ये F2 मान लो, दो सवाल हो गए, खत्म करो, सॉल्व करो। तो भैया देखो सबसे पहले यदि मैं यहां पर देखता हूं तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू बराबर आएगी mu M one G. M one मतलब ये ऊपर वाला, मतलब 0.5 इंटू फाइव इंटू टेन, तो यहां पर आ जाएगी 25 न्यूटन। दोनों ही केस में बड़ी आ रही है क्या? ओके ठीक है, मैंने क्या ध्यान दिया फिर, अच्छा मैंने 50 निकाल ली थी इसलिए मैंने 30 लिया। ओके कोई बात नहीं, तो 30 की जगह 20 न्यूटन कर लो।
ठीक है, तो ये आपने निकाल लिया। अब पहला केस, पहला केस मतलब F1 के लिए फॉर F1 क्या हो जाएगा, F maximum is greater than F1, तो, uh, both will move together, both will move together, दोनों साथ साथ चलेंगे और एक्सेलरेशन आएगा F upon M one plus का एम टू, मतलब एक्सेलरेशन कितना आएगा बीस बटा पांच प्लस का दस, मतलब बीस बटे पंद्रह, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई चार बटे तीन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हालांकि मैं न्यूमेरिकल प्रैक्टिस में भी एक आधा सवाल करवा दूंगा, वही देखो डेटा मेरे मन का ही रहेगा, हो सकता है सेम सवाल ही रिपीट हो जाए, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन फिर भी आपको बता रहा हूं। अब जैसे मैं आपके लिए बात करता हूं, दूसरी कंडीशन फॉर एफ टू बराबर सिक्सटी न्यूटन, तो यहां पर एफ टू जो है वो ग्रेटर देन एफ मैक्सिमम है, मतलब क्या है, both will move, both move with different acceleration, दोनों कैसे चलेंगे भाई, दोनों अलग अलग एक्सेलरेशन से चलेंगे। तो आपको एफबीडी बनाना है, तो ये ऊपर वाला ब्लॉक है पांच केजी का है, तो यहां पर आएगा पांच केजी, यहां लगेगा साठ न्यूटन और यहां लगेगा फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू पच्चीस न्यूटन, ये आ गया पच्चीस न्यूटन। सो यहां पर एक्सेलरेशन इसका आएगा ए वन, तो देखो या ए फाइव लिख रहा हूं फाइव केजी के लिए, तो आप लिखोगे सिक्सटी माइनस ट्वेंटी फाइव बराबर फाइव इंटू ए फाइव, तो साठ में से गए पच्चीस, कितने बच गए बताओ, पच्चीस और पांच तीस और तीस पैंतीस बटे पांच, तो acceleration of five KG block आएगा seven metre per second square. और नीचे कौन सा ब्लॉक है, टेन केजी, तो भाई नीचे है आपका टेन केजी वाला ब्लॉक है, इस पर यहां पर सिर्फ और सिर्फ फ्रिक्शन आएगा, इसका एक्सेलरेशन ए टेन मान लेता हूं, ये आएगा पच्चीस न्यूटन। ये पच्चीस न्यूटन क्या है पता है आपको, पच्चीस न्यूटन है ये फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो वाला। चलो तो यहां से आपका एक्सेलरेशन ऑफ टेन केजी कितना आएगा भाई, पच्चीस बटा दस, क्योंकि यही फोर्स है, ये मास है, तो आंसर आएगा two point five metre per second square. It is the acceleration of ten KG block. मैं उम्मीद करता हूं कि यहां तक की कहानी आपको समझ में आई होगी। चलो एक बार इसको रिपीट कर लो, रिवाइज कर लो। एक्स्ट्रा, अ, फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है, फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो आपके पास में फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू एक्सटर्नल फोर्स से बड़ी है, तो दोनों एक साथ चलेंगे, एक्सेलरेशन आएगा F upon M one plus का एम टू। यदि एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से बड़ी है तो दोनों को अलग अलग एफबीडी बनाओ और सॉल्व करो, फ्रिक्शन बीच में म्यू एम वन जी डाल दो जितना आपका लगता है। नॉर्मल एफबीडी बना के क्वेश्चन यहां पर सॉल्व हो जाते हैं, जो कि मैंने यहां पर आपको दिखा भी रहा हूं कि किस प्रकार से यहां पर चलने वाले हैं। ये यहां पर इसका एक सवाल, दो सवाल मैंने यहां पर बता दिए हैं। अब लास्ट वैरायटी और यहां पर देख लेते हैं हम लोग, और इसमें हम क्या करेंगे कि नीचे वाले ब्लॉक पे फोर्स लगाएंगे। क्या करेंगे, नीचे वाले ब्लॉक पे फोर्स लगाएंगे।
जैसे हमारे पास में मान के चलो ये एक सिस्टम है, हमारे पास में मान के चलो देखो ये एक सिस्टम यहां पर दिया हुआ है, यहां M2 मास का ब्लॉक है और इसके ऊपर में यहां पर आपका M1 मास वाला ब्लॉक रखा है, यहां पर सरफेस एकदम स्मूथ है और यहां पर आपको कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू दिया गया है एंड और यहां पर आपको एक फोर्स दिया गया है एक्सटर्नल F, F एक्सटर्नल कितना दिया गया है F। अब देखो इन सवालों का करने का अप्रोच का तरीका अलग है, पिछले बार अलग था, इस बार फिर से अलग है। अब इन सवालों को करने के लिए सबसे पहले देखो चीजें वैसे ही कैलकुलेट करके रखनी पड़ेंगी आपको, कुछ अलग नहीं है। मतलब सबसे पहला जो स्टेप है वो क्या करना है, माना बोथ मूव टुगेदर, माना बोथ मूव टुगेदर, दोनों एक साथ चलते हैं। यदि दोनों एक साथ चले, यदि दोनों एक साथ चले तो किससे चलेंगे, तो दोनों एक साथ चलेंगे तो A बराबर आएगा F अपॉन M1 प्लस का M2। ये एक एक्सेलरेशन की आपको वैल्यू मिल जाएगी। ये क्या मिल जाएगी, एक एक्सेलरेशन की वैल्यू मिल जाएगी। और जिसमें हम क्या कह रहे हैं कि यदि दोनों, सॉरी, हमने माना कि दोनों साथ साथ में चल रहे हैं, हमने माना कि दोनों साथ साथ में चल रहे हैं, और यदि दोनों साथ साथ में चलेंगे तो इनका जो कॉमन एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा कितना, a बराबर F upon M one plus का M2। दूसरा क्या करना है आपको, दूसरा आपको फाइंड करना है म्यू ऑफ जी की वैल्यू। दूसरा क्या करना है आपको, फाइंड करना है म्यू ऑफ जी की वैल्यू। दूसरा आपको क्या करना है, म्यू ऑफ जी की वैल्यू यहां पर फाइंड करके रखनी है। लेकिन अब यहां पर बस कुछ नहीं है, यदि मान के चलो ये जो ए की वैल्यू है, अब सवालों में क्या होने वाला है, जाहिर सी बात है a लेस देन और इक्वल टू म्यू जी है। यदि ऐसा होता है, ये जो a की वैल्यू है वो म्यू जी से छोटी आ रही है, तो हम कहेंगे both move together, both move together. और यदि a ग्रेटर देन म्यू जी आ रहा है, both move with different acceleration, both move with different acceleration. ये यहां पर इतना सा कॉन्सेप्ट है। देखो जैसे पिछली बार आपने क्या कर रहे थे, यदि आप ऊपर वाले ब्लॉक पर फोर्स लगा के दे रहे हो तो आपको म्यू एम वन जी की वैल्यू निकालनी पड़ रही थी। जब आपका ये एक्सटर्नल फोर्स ऊपर वाले ब्लॉक पर लग रहा है तो आपने क्या करना था, आपने सिंपल सा काम इतना सा किया था कि म्यू एम वन जी निकाल लिया था, बराबर, जो कि फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू थी। उसको फिर आप एक्सटर्नल फोर्स से कंपेयर कर रहे हो, क्योंकि नीचे वाले ब्लॉक को चलाने के लिए कोई था ही नहीं, तो नीचे वाले ब्लॉक को चलाएगा कौन, देखो भाई यहां पे नीचे वाले ब्लॉक पे तो फोर्स दिया ही नहीं है, लेकिन नीचे वाला यदि चला तो डेफिनेटली फ्रिक्शन ने ही इसको चलाया होगा और कुछ ना कुछ तो फ्रिक्शन आएगा, मतलब दोनों नीचे वाला चलेगा तो सही। अब या तो दोनों साथ साथ चल रहे हैं या दोनों अलग अलग चल रहे हैं, क्योंकि नीचे सरफेस स्मूथ है, इसका मतलब साथ साथ वाली ही कंडीशन भी बन सकती है और अलग अलग वाली भी बन सकती है, लेकिन चलना जरूर है इस केस में, चलना जरूर है जब ऊपर फोर्स लग रहा है। देखो ध्यान ध्यान से देखना, यहां पर एफ कहां लग रहा है, बार बार मैं पेज चेंज करता हूं तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यदि ऊपर का फोर्स लग रहा है तो दोनों चलेंगे ही चलेंगे, नीचे स्मूथ सरफेस है, ऊपर म्यू है और फोर्स सिर्फ ऊपर दिया है, तो दोनों चलेंगे ही चलेंगे। अब या तो एक एक्सेलरेशन से चले कॉमन से, एफ अपॉन एफ बराबर M one upon F upon M one plus का एम टू, या दोनों अलग अलग एक्सेलरेशन से चले और आ, साथ कब चलेंगे, जब फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू एक्सटर्नल फोर्स से बड़ी है तो दोनों साथ चलेंगे, और यदि एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से बड़ी है, एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से बड़ी है, बड़ी है तो दोनों अलग अलग एक्सेलरेशन से चलेंगे, और अलग अलग एक्सेलरेशन से चलेंगे तो आपको कुछ नहीं करना है, एफबीडी बनाना है और सॉल्व करना है। क्लियर? ये तो तब हो गया जब आप फोर्स लगा रहे हो, तो एफबीडी बना के ऐसे सॉल्व हो जाएगा। अब जैसे इस पे मैंने सवाल भी बताया भाई, देखो 20 न्यूटन पे और 60 न्यूटन पे 20 पे दोनों साथ चल गए, क्योंकि फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू यहां पर क्लियरली दिख रही है कि फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू जो है वो एक्सटर्नल फोर्स से बड़ी है, तो दोनों को साथ में चलना, ये एक्सेलरेशन आ गया। जब 60 न्यूटन वाला फोर्स मैंने लगाया है तो आपका एक्सटर्नल फोर्स जो है वो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से बड़ा है। जब 60 न्यूटन वाला फोर्स लगाया है तो एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू फ्रिक्शन के मैक्सिमम वैल्यू से बड़ी है, तो इसका मतलब दोनों अलग अलग चलेंगे, अलग अलग एक्सेलरेशन से चलेंगे, तो एफबीडी बनाओ और सॉल्व कर डालो। अब यहां पर जब मैं आया हूं तो यहां पर आने के पश्चात मेरे पास में क्या हो रहा है कि एक M1 है, एक M2 है, मैं नीचे फोर्स लगा रहा हूं, यहां पर म्यू है, यहां पर सरफेस स्मूथ है। अब चलेंगे तो यहां पर भी, यहां पर भी चलेगा क्योंकि नीचे सरफेस स्मूथ दी गई है, जानबूझ के नीचे सरफेस स्मूथ दी जाती है ताकि आप सवालों को समझें और सवालों का लेवल थोड़ा सा आसान बना रहे, क्योंकि चाहे तो वो इसमें भी म्यू डाल सकता है, जब इसमें भी नीचे भी म्यू डाल देगा तो फिर आपको फिर यहां पे total mu M one plus M two G के हिसाब से नेट फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी। लेकिन अभी यहां पर सवाल सिंपल रहता है। सवाल क्या है, यहां पर इसको निकाला, कॉमन एस मान लेते हैं पहले कि दोनों का साथ साथ चले, साथ साथ चले तो एक्सेलरेशन ये आएगा, साथ चल रहे हैं तो एक्सेलरेशन यही आएगा, बराबर है। अब क्या कह रहा हूं मैं कि इसके बाद दूसरे स्टेप में म्यू जी फाइंड कर लो। यदि ए की वैल्यू इस म्यू जी की वैल्यू से छोटी है तो दोनों साथ साथ चल रहे हैं, और यदि ए की वैल्यू जो आप निकाल रहे हो वो म्यू जी की वैल्यू से बड़ी है तो इसका मतलब क्या हो रहा है, वो दोनों अलग अलग यहां पे एक्सेलरेशन से चल रहे हैं। जैसे एक सवाल ले लेते हैं हम लोग।
ठीक है, यहां पर हमने दिया हुआ है, मान लेते हैं पांच केजी का ब्लॉक, और यहां पर हमारे पास में दिया गया है दो केजी का यहां पर ब्लॉक दिया गया है। यहां पर आपको स्मूथ सरफेस दे रखी है, यहां पर आपको म्यू बराबर 0.5 दे रखा है और फोर्स बराबर F1 बराबर दिया गया है 21 न्यूटन। इसी सवाल में करेंगे, एक बार 21 ले रहा हूं। तो अब देखो सबसे पहला स्टेप फाइंड, एक काम कर देता हूं रुको, एफ एफ वन बराबर 21 न्यूटन, एफ टू बराबर 35 न्यूटन, ठीक है ना, सात दूना चौदह, सात तिया इक्कीस, सात पंच पैंतीस। देखो उसी हिसाब से यहां पर वैल्यूज को लिया गया है। अब हम करते हैं क्या, सबसे पहले फाइंड ए, तो ए बराबर आएगा पहले 21 डिवाइडेड बाई दो प्लस का पांच, इक्कीस बटे सात, मतलब तीन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। दूसरा स्टेप क्या है, फाइंड म्यू जी, मतलब 0.5 इंटू दस, पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये आपका पहला सवाल चल रहा है, है ना, ए वाला। तो अब यहां पर आप क्लियरली देख रहे हो ए है लेस देन म्यू जी, मतलब both move together, both move together. चलो दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरे सवाल में F2 बराबर आ जाएगा 35 न्यूटन। चलो 35 न्यूटन, तो A बराबर आएगा 35 डिवाइडेड बाई टू प्लस का 5, पैंतीस बटे सात मतलब पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर। यस, दूसरा स्टेप क्या है, म्यू जी बराबर अगेन 0.5 इंटू दस, पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ए बराबर म्यू जी, मतलब मैं सिंपल सी बात कहूंगा बोथ मूव टुगेदर, दोनों साथ साथ चलेंगे। चलो एक और हम कर लेते हैं, एफ थ्री बराबर सात सात उनचास न्यूटन, ठीक है। देखो सात का टेबल लिया है क्योंकि मैंने पांच और दो सात लिया है, ठीक है, तो सात तिया इक्कीस, सात पंच पैंतीस, सात सात उनचास। तो अब इस वाले केस में थर्ड केस है एफ थ्री बराबर 49 न्यूटन, कितना लिया है 49 न्यूटन। चलो तो अब सबसे पहला स्टेप आप परफॉर्म कर दीजिए, ए बराबर आएगा 49 डिवाइडेड बाई टू प्लस का पांच मतलब आएगा सात सात उनचास, सात मीटर पर सेकंड स्क्वायर। फिर म्यू जी बराबर आएगा 0.5 इंटू टेन मतलब पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर। फिर मैं क्या कह रहा हूं, a greater than mu g है, इसका मतलब both move with, both move with different different acceleration. तो अब क्या करना है, एफबीडी बनाओ और सॉल्व करो, एफबीडी बनाओ और सॉल्व करो। तो भैया देखो यहां पर सिंपल है, एफबीडी बनाते आना चाहिए। अब डिफरेंट डिफरेंट एक्सेलरेशन से जब चल रहे होंगे तो यहां पर आप टू केजी के कारण फ्रिक्शन निकाल लो, जो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू यहां पर आ रही है वो कितनी आएगी, म्यू एम वन जी ही आएगी। म्यू मतलब 0.5, ऊपर दो केजी का ब्लॉक है, जी है दस, मतलब टोटल दस न्यूटन। ठीक है, ये क्लियर है। तो एक बात बताओ, ऊपर है आपका दो केजी का, ठीक है, ऊपर दो केजी का ही है ना। अब इसको कौन चला सकता है, तो इसको चला सकता है फ्रिक्शन। तो फ्रिक्शन जब इसको चलाएगा तो भैया फ्रिक्शन बोलेगा तू चल इधर, ये फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू बराबर दस न्यूटन आएगी और इधर में एक्सेलरेशन आएगा ए टू, ए टू मतलब टू केजी के लिए, तो ए टू बराबर आएगा दस बटे दो मतलब पांच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यस और नो। और जो नीचे वाला है फाइव केजी, तो देखो भाई फाइव केजी पर क्या हो रहा है, इधर में एक्सटर्नल फोर्स इधर लग रहा है फोर्टी नाइन न्यूटन का, है ना, और ऊपर वाला ब्लॉक पीछे वाले पर फ्रिक्शन इधर लगाएगा, वो कितना लगाएगा, दस न्यूटन लगाएगा। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है ही दस। चलो ठीक है, तो अब बताओ इसका एक्सेलरेशन, मैं मान लेता हूं इसका एक्सेलरेशन ए फाइव है, तो फोर्टी नाइन माइनस का दस बराबर फाइव इंटू ए फाइव, तो ए फाइव जो आएगा वो आएगा thirty nine by five metre पर सेकेंड स्क्वायर। ये यहां पर इसकी कहानी बड़े ही प्यार से लिखी जा सकती है। यस और नो बताओ भाई, इसमें कोई दिक्कत आएगी क्या? चलो बताओ भाई, इसमें कोई दिक्कत आएगी क्या? मुझे नहीं लगता है इसमें कोई दिक्कत आनी चाहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। क्या कर रहा?
एनालाइज करो इसको, ठीक है। सो ये यहां पर इस तरह से ब्लॉक ओवर ब्लॉक के भी प्रॉब्लम हम लोगों ने यहां पर कंप्लीट कर लिए हैं और इसी के साथ में ये वाला चैप्टर यहां पर समाप्त हो गया। हालांकि जब मैं प्रैक्टिस वाला लेक्चर, सॉरी न्यूमेरिकल वाला एक अगला लेक्चर लूंगा तो उसमें भी कुछ एक वैरायटी के सवाल होंगे जिनको मैं आपको यहां पर बताऊंगा, है ना। सो अब इसमें एक और बात, चैप्टर पूरा खत्म हो गया, मैं जानता हूं लेक्चर की ड्यूरेशन थोड़ी सी बढ़ गई है, इसके बाद एक न्यूमेरिकल का भी लेक्चर आएगा, लेकिन यकीन मानिए देखो हमें अच्छे से प्रिपरेशन करना है, हमें अच्छे से सब चीजें करनी है, तो जरूरी है कि हम सब चीजों को धीरे धीरे करते हुए चलें। ओवरऑल आज के लेक्चर की समरी क्या है, फ्रिक्शन के बारे में पूछा पढ़ा हमने, एंगल ऑफ फ्रिक्शन के बारे में पढ़ा, और यहां पर क्या बोलते हैं आ, और कुछ चीजें रह तो नहीं गई हैं जो ऐसी हों जो आ, फिर जी साइन थीटा वाला पढ़ा, G sine G sine theta minus mu g cos theta वाला पढ़ लिया आपने, G sine theta plus mu g cos theta ऊपर की तरफ यदि ब्लॉक को दिया प्रोजेक्ट किया जाता है तो रिटार्डेशन आता है, ये हमने पढ़ा। फिर देन उसके बाद में क्या स्ट्रिंग टेंशन और फ्रिक्शन का कॉन्सेप्ट पढ़ा कि भाई फ्रिक्शन पहले आता है टेंशन बाद में आता है, उससे रिलेटेड मैंने सवाल करवाए दो ब्लॉक सिस्टम वाले, फिर पुली ब्लॉक सिस्टम में भी करवाए, वहां पे हमारा एक सवाल मैंने डेटा थोड़ा सा अजीब सा लिया तो उसके कारण कॉन्सेप्ट थोड़ा सा और एक्स्ट्रा बता दिया मैंने, उतने की जरूरत नहीं रहती। एग्जामिनर नॉर्मली सिंपल सवाल पूछता है कि भैया बताओ एम की वैल्यू यदि ब्लॉक एट रेस्ट है तो, ठीक है, ठीक है। एक्सेलरेशन नेगेटिव आ जाता है तो इसका मतलब क्या है, ऐसा मत समझ लेना कि एक्सेलरेशन नेगेटिव आ गया तो उल्टी डायरेक्शन में चलने लग गया, वो एक्सेलरेशन नेगेटिव आ गया मतलब आपकी डायरेक्शन गलत है और सिस्टम रेस्ट पर है। फ्रिक्शन वाले सवालों में एक्सेलरेशन नेगेटिव आ गया मतलब सिस्टम इज एट रेस्ट, ठीक है, यस। जब वो पुली ब्लॉक वाला सवाल मैंने करवाया था इंक्लाइन प्लेन से रिलेटेड होगा यहीं पे। और देन हम लोग यहां पर आ गए टू ब्लॉक सिस्टम, नीचे और ऊपर, नीचे ऊपर फोर्स लगाया तो क्या होगा, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कैलकुलेट कर लो, म्यू एम वन जी, उसको एक्सटर्नल से कंपेयर करो, फ्रिक्शन बड़ा है एक्सटर्नल से तो दोनों साथ साथ चलेंगे, फ्रिक्शन बड़ा है म्यू एम वन जी से, फ्रिक्शन बड़ा है एक्सटर्नल से तो दोनों साथ साथ चलेंगे, और एक्सटर्नल बड़ा है तो दोनों अलग अलग चलेंगे, और जब दोनों अलग अलग चलेंगे तो उसके लिए आप एफबीडी बनाओ और सॉल्व करो। ऐसे नीचे जब फोर्स लगा रहे हैं तो पहले मान लो कि एक्सेलरेशन ए बराबर आएगा F upon M one plus का एम टू। अब आपने एक्सेलरेशन निकाल लिया, यदि इस एक्सेलरेशन की value mu of mu into g से बड़ी है तो क्या होगा और छोटी है तो क्या होगा। यदि छोटी आ रही है ए बराबर म्यू जी से छोटा आ रहा है, ए की वैल्यू जो आप F upon M one plus M two निकाल रहे हो वो म्यू जी से छोटी आ रही है तो दोनों साथ चलेंगे, और ए की वैल्यू बड़ी है और म्यू जी की वैल्यू छोटी है ए की वैल्यू बड़ी है म्यू इंटू जी से, जैसे इस सवाल यहीं पे देखो ना, ए की वैल्यू सात है, म्यू जी की वैल्यू पांच है, ए बड़ा है तो आपका अलग अलग एक्सेलरेशन आएगा और अलग अलग एक्सेलरेशन आते ही आपको एफबीडी बना के ही सॉल्व करना है। यहां पर मैं फ्रिक्शन की वैल्यू को डायरेक्टली निकाल के रख चुका हूं, अदरवाइज मुझे एफबीडी बनाते समय इसमें ये लिखना था, क्या लिखना था, यहां ट्वेंटी आएगा, यहां नॉर्मल रिएक्शन एन आएगी, फिर यहां से मैं फ्रिक्शन की maximum value mu times M one G निकालूंगा, वो मैंने यहां पर पहले निकाल के रख दी है, ठीक है। फिर नीचे वाले ब्लॉक पे एफबीडी बनाओ, नीचे वाले ब्लॉक को चलाने वाला कौन है, सिर्फ फ्रिक्शन। तो अब आप देखो नीचे वाले ब्लॉक पे तो आपने फोर्स यहां पर लगाया है, लेकिन ऊपर वाले, अच्छा सॉरी, ऊपर वाले ब्लॉक को किसने चलाया इस केस में, फ्रिक्शन ने चलाया, चलाया कि नहीं चलाया। तो आपका जो कॉन्सेप्ट था कि भैया फ्रिक्शन हमेशा रिलेटिव मोशन का अपोज करता है, फ्रिक्शन हमेशा रिलेटिव मोशन का अपोज करता है, ना कि मोशन का। तो इसमें, इस केस में फ्रिक्शन उस ब्लॉक को चलाने का भी काम कर रहा है। तो इस प्रकार से फ्रिक्शन वाला टॉपिक यहां पर कंप्लीट होता है। इसके आगे वर्क एनर्जी पावर चालू चालू होगा, जो कि जावेद सर लेंगे। हालांकि इसके बाद में आपका जो न्यूमेरिकल वाला लेक्चर आएगा उसको जरूर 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 गो थ्रू करें बेटा, बिल्कुल भी कोताही ना बरतें, ठीक है। अपने आप को बहुत ज्यादा होशियार ना समझें, पहले लेक्चर को गो थ्रू करें, जो आपको बुकलेट शॉर्ट ऑफ जो भी मिल रहा है, की notes whatever it be, उसको गो थ्रू करें, डीपीएस जरूर सॉल्व करें और न्यूमेरिकल वाले लेक्चर को देखना ना भूलें, न्यूमेरिकल वाले लेक्चर को देखना ना भूलें, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके सिलेक्शन के लिए, ठीक है। जो भी आप पढ़ रहे हैं उसको ध्यान से अच्छे से थोड़ा पढ़ें लेकिन अच्छे से पढ़ें, थोड़ा पढ़ें लेकिन अच्छे से पढ़ें और बार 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 उसे रिवाइज करते रहें, because revision is the key to success in competitive exam. Also जितना ज्यादा क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करेंगे वो भी आपको हेल्प करेगा आपके कंपटीशन, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको सफलता दिलाने में, ठीक है, श्योर, ओके। सो इसी के साथ में हमारा आज का सेशन यहां पे खत्म होता है, हमारा चैप्टर यहां पर लॉज ऑफ मोशन चैप्टर यहां पर खत्म होता है और इसके साथ में मैं कहूंगा दैट्स इट फॉर टुडे। आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात फिर से होगी अपनी आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए।